नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं अब की बार किसकी सरकार, और आज अपने इस opinion poll की सीरीज में हम आपको लेकर चलेंगे दक्षिण। नमस्कार, मैं हूं सौरभ शर्मा और मेरे साथ हैं मेरी सहयोगी गोनिका अरोड़ा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंत्री परिषद की आखिरी बैठक में अपने मंत्रियों से कहा कि हम दक्षिण भी जीत रहे हैं, हम 400 सीटों के साथ वापसी करेंगे। इसका आधार क्या था? नरेंद्र मोदी के पास आखिर क्या पुख्ता जानकारी है? 400 सीटें जीतने का टारगेट दक्षिण विजय के बिना पूरा नहीं हो सकता, यह बात बिल्कुल सच है। और दक्षिण के पांच राज्य हैं जिन्हें आप इस वक्त मेरी स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहां पर तेलंगाना, कर्नाटक, तमिलनाडु, पुडुचेरी, केरल और आंध्र प्रदेश। और इन राज्यों में अगर भारतीय जनता पार्टी अच्छा नहीं करती या उन राज्यों में जहां उसका खाता नहीं खुलता वहां खाता खोले बगैर ये 370 Bjp और 400 पार एनडीए मुमकिन नहीं है।
दक्षिण के पांच राज्यों में लोकसभा की कुल 130 सीटें हैं। 2019 के चुनाव में मोदी की पार्टी ने दक्षिण में लोकसभा की 29 सीटें जीती थी, 25 सीटें कर्नाटक में और 4 सीटें तेलंगाना में। लेकिन 400 सीट के पार जाने के लिए इतना काफी नहीं होगा। Bjp को अगर इस बार के चुनाव में दक्षिण का द्वार खोलना है तो यहां से कम से कम 55 से 60 सीटें तो जीतनी ही पड़ेंगी।
Bjp 370 पार और एनडीए 400 पार तभी संभव है जब Bjp तेलंगाना में भी जीते, केरल में भी जीत दर्ज करे, तमिलनाडु में भी सीटें जीते और कर्नाटक तो खैर जीतना ही है। मोदी के विरोधी कहते हैं कि दक्षिण में Bjp घटने जा रही है। राहुल गांधी दक्षिण भारत को ही बेस मानकर चल रहे हैं। दक्षिण के दो राज्यों में इस वक्त कांग्रेस की सरकार है और ये बात कहने के लिए इसलिए उनके पास एक आधार भी है।
क्या दक्षिण में मोदी और राहुल भिड़ेंगे? मोदी और राहुल जब भी आमने सामने होते हैं तो मोदी ही जीतते हैं। दक्षिण में क्या नतीजा निकलेगा? 24 का चुनाव मोदी के फेवर में जाएगा या राहुल की सरकार बनाएगा? पांच राज्यों का opinion poll कुछ ही देर में आपके सामने होगा। तो आपको आपको इस वक्त हम टेलीविजन स्क्रीन पर दिखा रहे हैं कि किस तरीके से ये पूरी पांच राज्यों की जो अलग अलग सीटें हैं, तेलंगाना में 17 सीटें हैं, कर्नाटक की 28, तमिलनाडु पुडुचेरी की 40, केरल की 20 और आंध्र प्रदेश की 25 सीटें। कुछ ही देर में आपको वॉल पर दिखाई देगा हमारा वो opinion poll जिससे साफ हो जाएगा कि आखिर दक्षिण में इस बार चुनाव में क्या होने वाला है।
और ये कुल 130 सीटें हैं गोनिका जिनकी हम लोग आज बात करने जा रहे हैं। हम लगातार एक एक क्रम में, एक सीरीज में दिखा रहे हैं आपको यूपी का सर्वे, बिहार का सर्वे, महाराष्ट्र, बंगाल की हम लोग सब बात कर चुके हैं। दक्षिण भारत की इन पांच राज्यों की 130 सीटों में अगर आप देखें तो भारतीय जनता पार्टी तीन प्रदेश तो ऐसे हैं जहां पर शून्य है, सिफर है। आंध्र प्रदेश में उसके पास एक भी लोकसभा की सीट नहीं है, केरल में लोकसभा की सीट नहीं है, तमिलनाडु में आ, कोई सीट नहीं है उसके पास। ये दो राज्य हैं जहां पर भारतीय जनता पार्टी एक राज्य में बहुत अच्छा और दूसरे राज्य में अपने अपने जनाधार के मुताबिक ठीक प्रदर्शन करती है। तेलंगाना में चार सीटें 2019 में आई थी, कर्नाटक में आप 25 सीटें उसके पास है, 28 सीटों वाले राज्य में। तो ऐसे अगर आप देखिए तो 25 और 4 29 सीटें पूरे उत्तर भारत की इन 130 सीटों में से भारतीय जनता पार्टी के पास हैं। हम एक एक राज्य करके आज आगे आगे बढ़ेंगे। आपके सामने सबसे पहले तेलंगाना का सर्वे हम रखने जा रहे हैं, उससे पहले आपको मेहमानों से मिलवा दें। आज आपके सामने दक्षिण भारत के इस ओपिनियन पोल पर बात करने के लिए हमारे साथ कई सीनियर जर्नलिस्ट हैं, कई अनुभवी मेहमान हैं। मैं स्वागत करना चाहूंगा श्री कृष्णा जी का, हमारे बीच में सीनियर जर्नलिस्ट हैं। सर बहुत स्वागत है आपका। आपके अनुभव से आज हमको दक्षिण भारत में हमें भी जो है अपनी जानकारी बढ़ाने का मौका मिलेगा। विजय त्रिवेदी जी हमारे साथ हैं। विजय जी बहुत स्वागत है आपका। समीर चौगांवकर साहब हमारे बीच में, समीर जी आपका बहुत स्वागत है। और हर्षवर्धन त्रिपाठी जी, हर्षवर्धन जी आपका बहुत स्वागत। और इस सर्वे की जिम्मेदारी जिनके ऊपर है वो हमारे साथ भावेश झा भी हमारे साथ है। हम गलत या सही जो होता है उसका हम लोग श्रेय भी और ठीकरा सब वहीं देते हैं, तो इसीलिए मैंने कहा पहले मैं आपको बता दूं। लेकिन मैं इससे पहले तेलंगाना का मैं आ, सर्वे हम लोग खोलें को नहीं का एक राय जरूर लेनी चाहिए, क्योंकि उसके बाद तो फिर सीधे सीधे नंबर हम लोग बता देंगे। शुरुआत उस छोर से करते हैं जहां पर आप इस वक्त खड़ी हुई हैं, आंध्र प्रदेश, केरल, तमिलनाडु। ज्यादा रुचि मेरी तो इन तीन राज्यों में जानने की है, इन जहां पर जीरो से आगे क्या भारतीय जनता बढ़ पाए, जनता पार्टी बढ़ पाएगी। विजय जी क्या लगता है आपको? ईमानदारी वाली बात बतानी है।
तो ईमानदारी से ही बात करते हैं, इसलिए नाराज रहते हैं आप। <laughs>
आंध्र प्रदेश, केरल, तमिलनाडु, खाता खुलेगा Bjp का या नहीं?
खाता खुल सकता है, लेकिन बहुत बड़ा कोई स्कोर होगा ऐसा मुझे नहीं लगता। खाता खुलने की संभावना दिखाई देती है। हालांकि आंध्र प्रदेश में अभी हम लोग तमिलनाडु केरल की बात छोड़िए, आंध्र प्रदेश में वेंकैया नायडू के ज़माने से पार्टी कोशिश करती रही, लेकिन कोई बड़ी कोशिश, बड़ा सफलता वहाँ नहीं मिली। लेकिन मुझे लगता है इस बार कोई ना कोई खाता खुल सकता है और केरल जैसे राज्य में भी संभावना बन सकती है कि खुले, लेकिन कोई बड़ा फिगर होगा और उससे 370-400 में कोई बड़ी मदद मिलेगी ऐसा मुझे नहीं लगता।
ठीक है सर, आपका अभी असेसमेंट क्या कहता है? क्या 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 स्कोर, मतलब आ, आ, हाँ, बोर्ड पर नंबर लगाने की बात है।
वैसे श्री कृष्णा साहब से पूछना चाहिए था सबसे पहले आपको, सीधा सीधा सा।
सर मैं मुझे आप जहां आ जाते हैं कुछ दिखता ही नहीं और।
मैं तो ये कहूँगा कि आंध्र प्रदेश में फिलहाल अगर एक दो एक दो भी आ जाए तो बहुत अच्छी बात होगी।
जी।
केरल में अभी भी मेरे को लगता है इतनी आसान नहीं होगी, अगर एक भी आ जाए तो अच्छी, एक भी आ जाए बहुत बड़ी बात है।
एक भी आई तो बड़ी बात होगी। ठीक है सर।
तमिलनाडु में आप देखिए, जब जब भी भाजपा कोई द्राविड़ पार्टी के साथ मिली है तभी सीट मिली है, अपने बल पे नहीं मिली है। क्योंकि मैं आपको एक सीधी बात बता, देखिए आप चाहे कुछ भी कहिए, तमिलनाडु जब तक तमिलनाडु का बात है वहाँ अभी भी भाजपा को हिंदी पार्टी समझते हैं, मैं टैग लगी हुई है।
हिंदी पार्टी वाला टैग हटानी है। ओके।
खैर एक और एक एक ही इनका अच्छी बात है कि भाजपा का उनका संगठन जो है वो काफ़ी मजबूत है और उन्होंने अभी से ही शुरू कर दिया अपना इलेक्शन कैंपेन, जो विरोधी दल अभी शुरू भी नहीं कर पाए। शायद ये एक छोटा सा प्लस पॉइंट जो इनके फेवर में जा सकता है। मैं यही कह अभी बहुत बड़ी बात है।
हाँ, लेकिन यहां सीट स्कोर करना अभी बड़ी बात होगी। अरे ठीक है सर। हर्षवर्धन जी,
देखिए, सबसे पहले तो ये कि बड़ा कमाल है कि कम से कम तेलंगाना और कर्नाटक में अब आप बात नहीं कर रहे हैं, उसकी बात बाद में नहीं नहीं मैं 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 दरअसल वही बात कर रहा हूं कि तेलंगाना और कर्नाटक यानी दक्षिण भारत के दो राज्यों में भारतीय जनता पार्टी को सीट मिलेंगी।
तो जहां सीट है देखिए वहां बात होगी कि इससे ज्यादा आएगी क्या। हाँ
कर्नाटक ने तो कमाल किया है, तेलंगाना ने जिस तरह से विधानसभा चुनाव में किया है, मतलब दो दक्षिण के राज्य पूरी तरह से दक्षिणपंथी हो रहे हैं, ये हम लोग मान के चल रहे हैं। अब आगे बात करेंगे उस पर। इन तीन राज्यों की बात करें तो आंध्र प्रदेश में अगर टीडीपी और जनसेना पवन कल्याण की जो है उसके साथ अगर नहीं जाएगी तो भारतीय जनता पार्टी शून्य रहने वाली है। वहां इतना नहीं हो सकता, हमारे यहां अवधि में कहते हैं ना कि मूस मोटाई तो लोढ़ा हुई, तो उससे ज्यादा हो नहीं सकता। मुझे नहीं लगता कि वहां कोई सीट जीतेंगे। लेकिन केरल के बारे में मैं जरूर कहूंगा, केरल में कम से कम ऐसी छह सीटें हैं, छह सीटें हैं जिसमें भारतीय जनता पार्टी को थोड़ा सा जंप मिलेगा और वो कमाल कर सकती है। आप जब ए के एंटनी के बेटे अनिल एंटनी जैसे लोगों को पत्तनमतिट्टा से लड़ते हुए देखते हैं और वहां भारतीय जनता पार्टी का मत प्रतिशत देखते हैं तो थोड़ा सा खेल हुआ तो बदलेगा।
ठीक,
त्रिशूर में बदल सकता है, तिरुवनंतपुरम में बदल सकता है,
आते हैं डिटेल में बाद में बात करेंगे। मतलब आंध्रा में अगर सर्वे सीट देता है तो आपको हैरानी होगी, केरल में हैरानी नहीं होगी अगर सीट निकली
हैरानी होगी। केरल में हैरानी नहीं होगी। और तमिलनाडु में भी ऐसी कम से कम चार से पांच सीटें हैं जहां भारतीय जनता पार्टी गेन कर सकती है।
तो शायद हर्षवर्धन जी
तो सीट निकली तो इस पर आपको आश्चर्य नहीं होगा।
मुश्किल तो है बिल्कुल।
इसकी वजह शायद ये भी होगी कि तेरह प्रतिशत पिछली बार केरल में Bjp को वोट शेयर मिला भी था और शायद सीट तो नहीं मिली, लेकिन इस बार कहीं ना कहीं वो सीट में शायद कन्वर्ट हो सकता है, जैसा कि हर्षवर्धन जी अनुमान लगा रहे हैं।
ठीक ठीक, भावेश से नहीं पूछेंगे, नहीं तो इनको तो रिजल्ट पता ही है सारा।
<laughs> ये खोल देंगे।
<laughs> तो आइए गोनेगा पहले राज्य का, फिर हम ओपिनियन पोल रखते हैं सामने। तो तेलंगाना का ओपिनियन पोल सत्रह सीटों वाला तेलंगाना आखिर इस मोदी के नाम पर जब वोट पड़ेगा तो क्या Bjp Bjp को कितनी सीटें देने वाला है और पार्टियों को कितनी सीटें देने वाला है?
बिल्कुल
सर्वे आपके सामने आ रहा है। अब सत्रह सीटों वाले तेलंगाना के अंदर भारतीय जनता पार्टी पांच सीटें जीत सकती है। इसका मतलब 2019 की तुलना में एक सीट ज्यादा, पांच सीटें आ सकती हैं Bjp को, दो सीट बीआरएस को। के चंद्रशेखर राव की पार्टी बहुत निराशा निराशा होगी उनको इस नंबर से। कांग्रेस पार्टी वहां पर सबसे बड़ी पार्टी बनेगी ऐसा हमको लगता है सर्वे के आधार पर। नौ सीटें कांग्रेस को मिल सकती हैं और एआईएमआईएम को जो हैदराबाद की सीटें में मैं मतलब मैं मान के चल रहा हूं ये वही सीट होगी, अभी डिटेल में हम लोग बात करेंगे। तो एक सीट एआईएमआईएम को, पांच Bjp, दो बीआरएस, कांग्रेस नौ और एमआईएम को एक सीट।
हैदराबाद की सीट ही होगी।
Bjp गोनिका यानी 2019 की तुलना में एक सीट गेन करती हुई दिखाई दे रही है।
एक सीट और जीत रही है। बिल्कुल, तो के चंद्रशेखर राव के लिए जाहिर तौर पर एक बहुत बड़ी निराशा है कि दो सीटें हैं, राज्य तो उनके हाथ से गया ही गया, अब लोकसभा चुनाव में भी उनको सफलता मिलती नहीं दिख रही है। कांग्रेस की नौ सीटें। समीर जी क्या कहेंगे इन इस ओपिनियन पोल के नतीजों पर? क्या लग रहा है आपको कि ये आपके अनुमान के मुताबिक लग रहा है कि वही नतीजे हैं जो आप सोच रहे हैं या आपका अनुमान है?
निश्चित रूप से मुझे लग रहा था कि तेलंगाना के अंदर भारतीय जनता पार्टी बेहतर प्रदर्शन करेगी, क्योंकि 2019 का अगर आप परिणाम देखेंगे तो भारतीय जनता पार्टी को वहां से चार सीटें मिली थी। हालांकि तीन उनके साथ साथ अभी विधानसभा चुनाव में हार गए थे, जी किशन रेड्डी चुनाव नहीं लड़े थे, जिसमें से दो को भारतीय जनता पार्टी ने फिर से टिकट दे दिया है और अभी एक बापूराव जो है आदिलाबाद की, शायद उनको अभी टिकट डिक्लेयर नहीं किया है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का वहाँ संगठन लगातार मजबूत रहा। तो मुझे उम्मीद थी कि भारतीय जनता पार्टी पांच से छह सीटें तेलंगाना के अंदर जीत सकती है। और जिस हिसाब से बीआरएस का प्रदर्शन विधानसभा चुनाव में रहा है, उसके बाद यह तय था कि जो 2019 में बीआरएस का प्रदर्शन रहा वो कतई स्थिति में नहीं रहने वाला है। और रेवंत रेड्डी की भी प्रतिष्ठा दांव पे लगी थी कि मुख्यमंत्री बनने के बाद उनके ऊपर जिम्मेदारी थी कि, और उन्होंने कहा भी था जिस दिन मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी कि कांग्रेस की मैं यहाँ से सत्रह में से कम से कम बारह से तेरह सीटें जित, जितवा के दूंगा कांग्रेस को। तो मुझे लग रहा है कि वो उसमें सफल हो रहे हैं। नौ सीटें कांग्रेस को आ रही है, तो मुझे लग रहा है कि जिस हिसाब से विधानसभा चुनाव में अल्पसंख्यक वोट जो एक लोकसभा चुनाव में कांग्रेस, विधानसभा चुनाव में कांग्रेस साथ गया था, वही बीआरएस का अल्पसंख्यक मतदाताओं का एक बड़ा वर्ग कांग्रेस के पास लोकसभा चुनाव में वोटिंग कर रहा है और इसीलिए कांग्रेस को वहां बेनिफिट हो रहा है और बीआरएस को नुकसान हो रहा है। भारतीय जनता पार्टी का संगठन मजबूत है, जो तीन चार सीटें भारतीय जनता पार्टी ने जीती थी, शायद वो तो जीतेंगी। इसके अलावा भी एक भारतीय बीआरएस के सांसद भी भारतीय जनता पार्टी में आ गए, उन्हें टिकट दे दिया गया है पाटिल को। तो
मतलब Bjp इससे बेहतर कर सकती थी, आपको ऐसा लगता है?
हाँ, मुझे लग रहा है कि छह सीटों की मुझे उम्मीद थी कि छह से सात, हिसाब से विधानसभा चुनाव में भी प्रदर्शन भारतीय जनता पार्टी का जो प्रदर्शन रहा है कि आठ सीटें जीती और वोट बैंक दुगना कर लिया था, तो मुझे उम्मीद है कि पांच से छह से सात सीटें जीत सकती है।
ठीक है, देखिए सर्वे बता रहा है कि यहां सीधी टक्कर कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी के बीच ही तेलंगाना में हुई है, लेकिन Bjp शायद चाहती हो कि इससे और बेहतर करे।
बिल्कुल।
कृष्णा सर,
मेरे को तो ये लगता है कि जो वोट परसेंटेज Bjp की बढ़ी थी असेंबली में, शायद उसका असर अभी लोकसभा में भी पड़ रहा है, इसीलिए उनका सीट थोड़ा ज़्यादा बढ़ा है। चार से पाँच, मैं कहता हूँ छः छः भी हो सकता है, छः या सात, सात मैक्सिमम सात हो सकता है, मेरे को ये लग रहा है अभी तक। अभी तो फिलहाल बहुत जल्दी है, अभी देखते हैं चुनाव तो आगे आगे।
लेकिन अभी जो बात आप हम कह रहे थे तमिलनाडु के लिए कि वो हिंदी पार्टी वाला टैग जो है वो लगा हुआ, तेलंगाना में ऐसी कोई प्रॉब्लम Bjp के साथ?
तमिलनाडु अब देखिए तेलंगाना में ऐसी नहीं है, तमिलनाडु अलग किस्सा है।
हाँ ठीक,
देखिए तमिलनाडु का अगर आप इतिहास देखेंगे, 68 से जब कांग्रेस ने हिंदी प्रचार किया, जब से वो अलग हो गए थे, माने दिए कांग्रेस कभी जीत नहीं पाई, कोई भी दूसरी पार्टी जीत नहीं पाई द्राविड़ के अलावा, और जो पार्टी द्राविड़ के साथ जाती है वही जीत पा रही थी।
हिस्ट्री में
तो अभी भी एक तरह के वो डीएम के द्राविड़ पार्टी जो हैं वो जो इमोशंस पे अभी भी खेल रहे हैं, अब वो कहाँ तक कितना सक्सीड होगा देखना है।
मतलब तेलंगाना के लोग Bjp को अब ये हमारे बीच की पार्टी है ऐसा समझने लगे हैं, कोई आउटसाइडर टैग नहीं है तेलंगाना तेलंगाना में।
अभी थोड़ा नहीं आउटसाइड नहीं है Bjp, थोड़ा सा वहाँ पे माने एक तरह का बेस बन रहा है उनका तेलंगाना में।
ठीक
पहले जब आंध्रा तेलंगाना एक था तब से ही इनका Bjp का जो संगठन है काफ़ी काम कर रहा था उधर। और वहाँ पे एक और देखिए, जब नायडू थे, वेंकैया नायडू, संगठन का उन्होंने बहुत काम किया है, शायद उसका असर अभी भी थोड़ा पड़ रहा है।
ठीक, विजय जी,
नहीं, आंध्र प्रदेश का जैसे जिक्र किया और तेलंगाना का, तेलंगाना में हिंदी वाली प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि आंध्र प्रदेश तेलंगाना में एक तो आप जाएंगे तो वहाँ पर हिंदी भाषी बहुत लोग हैं, वो हिंदी की तरह से ही कमोबेश बोलते हैं, उर्दू बोलते हैं या हिंदी बोलते हैं, तो इसलिए वहाँ पर वो परेशानी नहीं है। संगठन वहाँ है, बस नेता वहाँ मिल जाए भारतीय जनता पार्टी को।
कि नेता अगर कोई हो, अब वो बंडी संजय कुमार हैं, जी किशन रेड्डी हैं, ये पार्टी को खुद को तय करना है कि उनका नेता कौन है आंध्र तेलंगाना में, उससे मैं मुझे लगता है कि उनका संगठन और ज़्यादा मजबूत तरीके से आ सकता है, लेकिन परफॉर्मेंस उनकी कमोबेश ये रहने वाली है, इससे कम नहीं होगी।
बाय एंड लार्ज आपको लगता है कि यही था, जो जो दिख रहा है स्ट्रेंथ के आधार पर इतनी ही सीटें आ सकती हैं।
हाँ, उतना रहेगा, स्ट्रेंथ रहेगा, क्योंकि रेवंत रेड्डी जो है ना बड़े ताकतवर लीडर के तौर पर निकल कर आए हैं और कांग्रेस को उन्होंने एक मजबूत जगह दी। हालांकि वो भी एक ज़माने तक एबीवीपी के नेता रहे हैं, लेकिन कांग्रेस के बजाय भारतीय जनता पार्टी अपनी लीडरशिप पर डावाडोल ना हो, किसको नेता बनाना है, तो आज की तारीख में भी आंध्र तेलंगाना में बेहतर कर सकती है और ये प्रदर्शन हो सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल विजय जी, क्योंकि आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तेलंगाना में भी थे और पूरा धुआंधार प्रचार भी शुरू हो गया है। तेलंगाना में जब प्रधानमंत्री मौजूद थे तो जिस तरीके से लालू प्रसाद यादव ने उन पर अटैक किया कि मोदी का कोई परिवार नहीं है, उस पर प्रधानमंत्री ने पूरे देश को उनका परिवार कह दिया। सुनिए प्रधानमंत्री ने आदिलाबाद में आज क्या कहा।
और जब मैंने अपना घर छोड़ा तो एक सपना लेकर के चला था कि मैं देशवासियों के लिए जीऊंगा, मेरा पल पल सिर्फ और सिर्फ आपके लिए होंगे, मेरा कोई निजी सपना नहीं होगा, आपके सपने यही मेरा संकल्प होगा। और जिंदगी खपा दूंगा तो आपके सपनों को पूरा करने के लिए, आपके बच्चों के भविष्य को उज्जवल बनाने के लिए। आज पूरा देश एक सुर में कह रहा है, मैं हूं मोदी का परिवार, मैं हूं मोदी का परिवार, मैंने मोदी कुटुंबम। आप भी मेरे साथ बोलिए, मैं हूं मोदी का परिवार, मैं हूं, मैं हूं, मैं हूं, मैं हूं नेने मोदी कुटुंबम, नेने नेने नेने। साथियों।
तो
तो सीट बाय सीट भी हम बात करेंगे कि कौन कौन सी ऐसी हाई प्रोफाइल सीटें हैं जिस पर Bjp को जीत मिलती दिख रही है या फिर जहां से Bjp को निराशा हाथ लगेगी या उन सीटों पर किस तरीके का समीकरण बैठता है। लेकिन हर्षवर्धन जी, क्या क्या फैक्टर्स हैं जो आपको लग रहा है कि Bjp की चार से पांच सीटें हो सकती है? कौन सी ऐसी एक सीट हो सकती है जहां से लग रहा है कि Bjp शायद जीत सकती है जो पिछली बार नहीं जीत पाई थी?
देखिए, मुझे नहीं पता है कि इन पांच सीटों में कौन सी सीटें हैं जो इस सर्वे में हैं, वो शायद अभी भावेश जी बताएंगे। लेकिन एक तो एक आदिलाबाद में थे जो भारतीय जनता पार्टी की अपनी सीट है, दो सीटें हैं, एक जहीराबाद के एमपी बीबी पाटिल जो बीआरएस के थे वो आ गए हैं, दूसरा महबूब नगर में भारतीय जनता पार्टी बहुत मजबूत है। मुझे लगता है कि करीब करीब छह सीटें ऐसी हैं जहां भारतीय जनता पार्टी बेहतर करती हुई दिख रही है। अब एक सीटें ऊपर नीचे हो सकती है। और देखिए एक बात बहुत स्पष्टता से देखिए, विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने मोमेंटम पकड़ा और पता नहीं जो भी वजह रही हो अंतिम में मोमेंटम लूज किया। लोकसभा चुनाव में ऐसा किसी भी स्थिति में होगा, ये कोई भी सामान्य जो समझ रखता है राजनीति की, नरेंद्र मोदी के रहते नहीं होने वाला। दूसरा, जब लोकसभा का चुनाव होगा, और मैं बार बार एक बात कह रहा हूं कि 2024 का चुनाव दक्षिण भारत दिल्ली की तरफ मुंह करके खड़ा है, यानी राष्ट्रीय राजनीति के विकल्प को देख रहा है, और वो इन सभी दक्षिण भारत के पांचों राज्यों में आपको देखने को मिलेगा। कर्नाटक, तेलंगाना में इसलिए ज्यादा देखने को मिलेगा क्योंकि बेस उसके पास पहले से है, और उसी वजह से मुझे लगता है कि जब वहां लड़ाई होगी तो हो सकता है कि सबसे बड़ी पार्टी कांग्रेस हो या भारतीय जनता पार्टी हो, दोनों के बीच में बहुत कम अंतर होगा। हो सकता है कि भारतीय जनता पार्टी लोकसभा सीटों के लिहाज से नंबर एक पार्टी भी बन जाए।
अरे तो आपको लग रहा है कांग्रेस और Bjp इंटरचेंज हो सकते हैं तेलंगाना के अंदर?
निश्चित तौर पर, निश्चित तौर पर तेलंगाना में
बीआर बीआरएस में सौरभ एक लाइन कहना चाहता हूँ, सौरभ एक लाइन कहना चाहता हूँ, विधानसभा का जिक्र किया तो बीआरएस का जो नुकसान हुआ ना, वो केवल इसी मैसेज से हुआ कि वहां लोगों को लगा कि बीआरएस प्लस Bjp चुनाव लड़ रहे हैं,
भावेश, मैं आऊं आपके पास सिर्फ एक, एक दो सीटें हैं सर, तीन चार जो है बड़ी सीटें हैं।
बिल्कुल।
वो उसका नुकसान बीआरएस को उठाना पड़ा। नहीं तो मुझे नहीं लगता था कि इतना खराब परफॉर्मेंस उनका रहेगा, और जो वोटर था वो Bjp के खिलाफ था, उसी का नुकसान बीआरएस को भी उठाना पड़ा।
अच्छा, जिन सीटों के जिक्र का जिक्र अभी गोनिका कर रही थी, एक एक करके उनकी बात कर लेते हैं। पहले करीमनगर, तेलंगाना की एक हाई प्रोफाइल सीट है, यहां से बंडी संजय चुनाव लड़ते हैं जो पूर्व प्रदेश अध्यक्ष हैं, और अभी जो जिक्र कर रहे थे विजय जी की, इनको जिस तरीके से इनको रिप्लेस किया गया, शायद वो Bjp के लिए विधानसभा चुनाव से पहले कोई बहुत बेहतर डिसीजन नहीं था। बंडी संजय ने तेलंगाना में Bjp को स्थापित किया था, उसमें बड़ी भूमिका थी। तेलंगाना प्रदेश Bjp के पूर्व अध्यक्ष बंडी संजय ने 2019 के चुनाव में टीआरएस के उम्मीदवार को नब्बे हजार से ज्यादा वोट से हराया था करीमनगर की सीट से, और Bjp ने एक बार फिर यहां से उन्हें ही उम्मीदवार बनाया है और यहां बंडी संजय की जीत होती हुई दिखाई दे रही है। इसके अलावा जल्दी बात कर लेते हैं निजामाबाद की सीट की भी, तेलंगाना की ये भी एक और बड़ी सीट है निजामाबाद। 2019 में Bjp के अरविंद धर्मपुरी ने टीआरएस के, के उम्मीदवार के कविता को यहां से, जो केसीआर की बेटी हैं, उनको बहत्तर हजार से ज्यादा वोट से हराया था। अरविंद धर्मपुरी की जीत तेलंगाना में Bjp के लिए एक बड़ा डिफाइनिंग मोमेंट रही थी और एक बार यहीं से वो फिर दोबारा उम्मीदवार हैं और ऐसा लग रहा है कि अरविंद धर्मपुरी भी अपनी जीत जो है वो निकालते हुए दिखाई दे रहे हैं। सिकंदराबाद की बात करें, मजबूत गढ़ है ये भी Bjp का। जी किशन रेड्डी जिनको अब अध्यक्ष बनाया और ये केंद्र में मंत्री भी हैं, ये यहां से जीते थे, इकसठ हजार से ज्यादा वोटों का इनका मार्जिन था। ये भी Bjp के लिए एक प्लस सीट दिखाई दे रही है। और जो एक सीट यहां आप देख रहे हैं एआईएमआईएम को मिलती हुई, ये हैदराबाद की सीट है। हैदराबाद से ओवैसी पांचवी बार सांसद बन सकते हैं, ये भी हमारा सर्वे जो है वो दिखा रहा है। यानी हैदराबाद में Bjp ने उनके सामने एक महिला कैंडिडेट उतारी है, लेकिन
लेकिन वो डॉक्टर लता जो है बहुत मजबूत
माधवी लता।
या लेकिन इतनी मजबूत नहीं कि इनको बेदखल कर सकें, ऐसा फिलहाल नहीं लग रहा।
उम्मीदवार बताई जा रही हैं। भावेश बता सकते हैं कि वहां पर क्या स्थिति। हाँ नहीं, लेकिन वो काफी स्ट्रांग कैंडिडेट हैं। हैदराबाद में तो ओवैसी का पूरा वो है कब्जा,
भावेश,
नहीं आ, मेरे ख्याल से ये अभी सोचना कि हैदराबाद में Bjp जीत जाएगी जबकि वहाँ पे सोशल इक्वेशन बिल्कुल ही डिफरेंट है तेलंगाना के और किसी रीजन से आप देखेंगे या किसी और डिस्ट्रिक्ट से देखेंगे तो हैदराबाद में ओवैसी को हराना फिलहाल तो बहुत मुश्किल है।
डिफरेंट है,
एक ही केस में ओवैसी वहाँ पे हार सकते हैं यदि कांग्रेस वहाँ पे पूरी तरह जो माइनॉरिटी वोट का पूरी तरह डिवाइड कर दे, जो कि बहुत मुश्किल है कि वहाँ पे जो मुस्लिम का जो वोट है कंसोलिडेटेड उनके हाथ में, कांग्रेस के लिए उनको वोट करने के लिए कोई वजह नहीं है।
एमआईएम के साथ है वो,
हाँ, लेकिन अदर डिस्ट्रिक्ट में आप जाइए तो वहाँ पे जो एंटी Bjp का जो वोट है वो उसकी सबसे बड़ी बेनिफिशरी आज के डेट में कांग्रेस है। इसीलिए आप देखेंगे कांग्रेस जो तीन से बढ़ के नौ की तरफ जा रही है। लेकिन Bjp के लिए एक सेटबैक भी आपको याद होगा सौरभ, हम जब जुलाई अक्टूबर में सर्वे कर रहे थे तो वहां पे Bjp सात सीटें जीत रही थी, आज के छह सीटें जीत रही थी। आज के डेट में Bjp पांच पे खड़ी है, जिसका विधानसभा में जो मिसमैनेजमेंट हुआ Bjp की तरफ से उसका असर दिख रहा है। Bjp इसमें एक में जो सीट हमने नहीं बताई वो महबूब नगर, हर्षवर्धन जी बहुत सही पकड़े थे, हर्ष महबूब नगर में Bjp के लिए आज की डेट में एज है थोड़ा सा। एक दो और सीटें जिसमें Bjp बहुत अच्छा कर सकती है, हालांकि अभी नाम नहीं बता सकते, लेकिन Bjp के लिए एक चैलेंज है कि वहां पे अपने लिए साथ का
आप धीरे धीरे वही पहुंचा देंगे सात पे, जहां से आपने कहा कि पीछे नीचे आई है।
देखिए मेरे पहुंचाने नहीं पहुंचाने से तो कुछ होगा नहीं।
नहीं वैसे जो जो भा जो भावेश जी कह रहे हैं मतलब ये कि अगर राहुल गांधी जाते वहां हैदराबाद लड़ने तो शायद ओवैसी को हरा सकते थे।
अरे ठीक, मैं अच्छा ऐसे पूछ लेता हूं भावेश, क्योंकि भावेश क्योंकि डेटा के आदमी है तो जब तक बिल्कुल क्लियर कट नहीं हो तो सीधे सीधे नहीं बोलेंगे। मुझे आप बेस्ट केस और वर्स्ट केस बता दीजिए Bjp का तेलंगाना में। बेस्ट केस में कितनी सीटें, वर्स्ट केस में कितनी सीटें?
बेस्ट में सात हो सकता है, वर्स्ट में तीन हो सकता
तो तीन ये तीन तो ये वो सीटें हैं जो आप इस वक्त इस opinion poll में हम देख रहे हैं।
तीन से नीचे नहीं जाएगी, सात के ऊपर नहीं जाएगी।
तो एवरेज पाँच का एवरेज बने,
निजामाबाद सीट है, इसके अलावा सिकंदराबाद की सीट है,
तो एवरेज पांच हो
पांच तो दिया ही
तो ये
गई ना,
है इन्होंने,
तीन सीट तो रिटर्न रिटेन हो ही रही है।
तो हो गया एवरेज
इसके अलावा दो और सीट्स हैं जो आपने इस opinion poll में दी हैं।
है, बिल्कुल नहीं दिया, बिल्कुल। एक नगर कुनूल में है और एक जो एटाला राजेंद्रन का जहाँ
नहीं इसलिए एवरेज पांच कर दिया ना भावेश ने, ये सब
इटाला राजेंद्र वाले।
पे उनको बनाए वो एक अच्छी,
हाँ, तीन से नीचे नहीं भावेश कह रहे हैं और सात के ऊपर नहीं जाएगी Bjp.
ठीक है।
पांच का एवरेज हो गया।
पाँच का हो गया ना।
बिल्कुल।
तो ये आपके सामने तेलंगाना की परिस्थिति है। कांग्रेस कांग्रेस जो है आ, नंबर एक पार्टी बनकर के आ रही है, मतलब अब इस स्टेट के अंदर सीधा ये भी कांग्रेस Bjp वर्सेस Bjp वाली स्टेट बन गई तेलंगाना भी।
देखिए, जब विधानसभा का चुनाव हो रहा था उसी टाइम एक सेंटिमेंट था वहाँ पे कि इस बार बीआरएस को चेंज करना, चेंज के लिए उनको वोट देना। अभी जब हम लोग बात कर रहे थे कि रेवंत रेड्डी के नाम पे वोट है, बिल्कुल रेवंत रेड्डी के नाम पे कांग्रेस को वहाँ पे वोट नहीं मिला है, वहाँ पे एक चेंज के नाम पे कांग्रेस को मिला है। और सबसे बड़ी बेनिफिशियरी क्योंकि Bjp उस पोजीशन में नहीं थी कि वहाँ पे वो चेंज कर सके, Bjp का संगठन अभी भी बहुत कमजोर है वहाँ पे, तो कांग्रेस को इस वजह से फायदा मिला। Bjp को उसी का इस बार फायदा मिलता रहा है कि वो Bjp कांग्रेस को टक्कर कौन दे सकता है आज के डेट में। बीआरएस के लिए बहुत ही अभी खराब सिचुएशन है कि उनके कैंडिडेट सब अभी देखिए सिटिंग एमपी तक Bjp ज्वाइन करे, अदरवाइज क्यों ज्वाइन करेगी जब वो वहाँ पे सिटिंग एमपी है, उनको कुछ संभावना दिख रही है तभी तो ज्वाइन कर रहे। तो आप ये देखेंगे कि Bjp वर्सेज कांग्रेस जो आप पूछ रहे थे उसमें अधिकतर सीटों में तो नहीं, लेकिन आप हैदराबाद के आसपास जो सीटें है वहाँ पे अधिकतर सीटों पर आप देखेंगे कि Bjp
जी।
ठीक हर्षदीप, बहुत शॉर्ट कमेंट, ब्रेक लेना
वर्सेज कांग्रेस है।
एक एक लाइन से देखिए, कांग्रेस का ट्रैक रिकॉर्ड बड़ा अच्छा है, जब वो भाजपा से लड़ते हैं तो हार जाते हैं।
पड़ेगा।
यानी तेलंगाना में अभी जो लड़ाई है वो किसी क्षेत्रीय पार्टी से भाजपा को नहीं लड़ना है, भाजपा को लड़ना है कांग्रेस से। जैसे ही भाजपा कांग्रेस सामने सामने आते हैं तो नेशनल पार्टी जब ये दोनों सामने आती है तो कांग्रेस बहुत कमजोर पड़ जाती है। क्या उसका असर लोकसभा सीटों पर पड़ेगा, ये देखने वाली बात।
कांग्रेस ऐसा मानती नहीं दिख रही है क्योंकि वो लगातार टैग दे रही है Bjp को, वो उत्तर की पार्टी है, वो दक्षिण की पार्टी है ही नहीं है।
स्वागत है, आप देख रहे हैं इंडिया टीवी सीएनएक्स का ओपिनियन पोल और आज हम आपको दिखा रहे हैं दक्षिण भारत की 130 सीटों का ओपिनियन पोल क्या कहता है। हमने चर्चा की आपके सामने ब्रेक से पहले, हाँ, आपको हमने तेलंगाना का सर्वे दिखाया जहां भारतीय जनता पार्टी पांच सीटें जीत सकती है, लेकिन कांग्रेस पार्टी तेलंगाना में सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभर सकती है। लोकसभा चुनाव में नौ सीटें कांग्रेस को मिलती हुई दिखाई दे रही है। तो सत्रह सीटें जो तेलंगाना की है उसका सर्वे, उसके नंबर ऊपर स्क्रीन पर आप लगातार देख रहे हैं। अब हम दूसरे बड़े राज्य की तरफ बढ़ते हैं और वो है कर्नाटक। दक्षिण का वो राज्य जहां से Bjp अपना स्कोर सबसे ज्यादा बढ़ाती है। 2019 के चुनाव में Bjp को यहां की 28 सीटों में से 25 सीटें मिली थी। कर्नाटक ने ही Bjp को 300 सीटों के पार पहुंचाया था। Bjp को इस बार भी कर्नाटक से बड़ी उम्मीदें हैं, लेकिन राज्य में सरकार कांग्रेस पार्टी की है। राहुल गांधी भी कर्नाटक से काफी उम्मीदें लगाए बैठे हैं। अब रिस्क कम करने के लिए Bjp ने इस बार जेडीएस के साथ गठबंधन किया है, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण यह है कि कर्नाटक की जनता क्या सोच रही है, उसका मन किसकी ओर है। तो चलिए आपके सामने खोलते हैं हम कर्नाटक की 28 सीटों का ओपिनियन पोल आपके सामने आने जा रहा है। अब जहां 25 सीटें 2019 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को मिली थी, इस बार सर्वे के हिसाब से Bjp उसके पास लेकिन थोड़ा पीछे 22 सीटों पर जाकर रुक सकती है। कांग्रेस पार्टी को यहां चार सीटें मिल सकती हैं और जेडीएस को तो दो सीटें मिलती हुई दिखाई दे रही हैं। तो अगर आप एनडीए की बात करें तो चूंकि जेडीएस और Bjp का गठबंधन है इस बार, तो आप एनडीए को 24 समझ सकते हैं।
तो 24
अपने दम पर Bjp 22, जेडीएस दो और कांग्रेस पार्टी को चार सीटें मिलती हुई दिखाई दे रही हैं। लेकिन वहां कांग्रेस पार्टी की सरकार बनने के बाद अगर यह प्रदर्शन Bjp कर रही है तो शायद इसको ठीक प्रदर्शन ही कहना चाहिए। दक्षिण भारत में कर्नाटक से Bjp को बड़ा सेटबैक भी लग सकता था, लेकिन Bjp अपना डैमेज कंट्रोल करती हुई दिखाई दे रही है। 22 सीटों पर जाकर Bjp 28 में से रह सकती है। तो ये आपके सामने गोनिका कर्नाटक की 28 सीटों का ओपिनियन पोल,
बिल्कुल, लेकिन सौरभ पिछली बार से अगर देखें तो पिछली बार जो 25 सीटें थी और एक सीट और थी जो निर्दलीय उम्मीदवार था वो भी Bjp के साथ ही मिल गया, 26 हो गई थी और 26 से अब चार सीटों का नुकसान है।
26 सीट, जी हाँ।
कांग्रेस पिछली बार एक सीट पर थी, इस बार चार सीट पर है, तो कांग्रेस को कहीं ना कहीं बढ़त मिली है। हालांकि लगातार सिद्धरामैया कह रहे हैं कि वो जितनी उम्मीदें Bjp कर रही है उतनी जीत नहीं पाएंगे, वो तो खुद बीस सीटों की उम्मीदें लगाकर बैठे, लेकिन ओपिनियन पोल ऐसा होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा ओपिनियन पोल के जरिए कि बीस सीटें कहीं कांग्रेस जीत जाए। मुश्किल से कांग्रेस एक से चार पर ही आई है।
समीर जी, एक से चार पर कांग्रेस आ रही है और Bjp 26 से 22 पे जा रही है। क्या देख रहे हैं आप, क्या कांग्रेस जो अभी राज्य में सरकार बना भी पाई है लेकिन सिर्फ छह महीने हुए हैं तो कुछ फायदा इतना तो होता नहीं दिख रहा है, लेकिन Bjp को नुकसान है और Bjp के लिए एक एक सीट दक्षिण में जरूरी है।
देखिए, मुझे लगता है जिस हिसाब से Karnataka विधानसभा के चुनाव के परिणाम आए थे और वहां पे कांग्रेस सरकार बनाई थी, भारतीय जनता पार्टी को हारना पड़ा था, लेकिन तब भी यह तय था कि भारतीय जनता पार्टी का जमीनी स्तर पर Karnataka में एक बेहतर प्रभाव है। प्रधानमंत्री मोदी के नाम पर जब 2024 का चुनाव होगा तो वोट मोदी के नाम पर पड़ेंगे और मुझे लग रहा है वही होते दिख रहा है। बशर्ते कांग्रेस वहां सरकार जरूर बना ली थी, लेकिन जिस हिसाब से कांग्रेस दावा कर रही थी Karnataka में, वह कांग्रेस को इसका बहुत फायदा होता नहीं मिल रहा है। लेकिन हाँ, जेडीएस अब भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन में एनडीए में है, तो निश्चित रूप से उसका फायदा जेडीएस को और भारतीय जनता पार्टी को वोकलिंग वोट पॉइंट ऑफ व्यू से होगा। बस एक मांड्या सीट का समझ में नहीं है कि मांड्या लास्ट टाइम निर्दलीय ने जीती थी, वहां से अमरीश की वाइफ ने जीती थी। अब वो सीट या, या तो जेडीएस जीत रही है या शायद मांड्या वैसे भी जेडीएस से गढ़ रहा है, तो या तो मांड्या उनके खाते में गई होगी या मुझे लग रहा है वो Bjp के इसमें गई होगी।
भावेश,
देखिए, अभी तक तो ऐसा कोई अनाउंसमेंट है नहीं कि मांड्या सीट पे सुमन लता ही चुनाव लड़ेगी, क्योंकि Bjp ने उनको आउटसाइड सपोर्ट दिया था, Bjp ने अपना कैंडिडेट नहीं दिया था, तो ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है कि वहाँ जेडीसी जेडीएस ही लड़ेगी, क्योंकि वो जेडीएस का वो ट्रेडिशनल सीट रहा है वहाँ से, मांड्या और हसन दोनों उसका ट्रेडिशनल सीट है, तो इन दोनों पे ही उनका कैंडिडेट होगा।
समर्थन दिया था।
जहाँ तक अदर रीजन की बात आप कर रहे थे, जो कह रहे थे पूरे Karnataka में देखिए, जैसे विधानसभा में जो Bjp को नुकसान हुआ था उसका ये हुआ था कि वोकलिगा वोट में एक डिवीजन हो गया था। वोकलिगा वोट का कुछ हद तक जो था उसका साउथ में कांग्रेस को चला गया था और इधर जो नॉर्थ में था Bjp को उसका लिंगायत का भी नुकसान होता, जो येदियुरप्पा को जिस तरह हटाएगा तो उससे उनको भी कुछ हद तक नुकसान होता है, जिसकी वजह से कांग्रेस एक बड़ी जीत लेके आ गई थी। लेकिन वो सारी चीज़ें जो इस लोकसभा में लगभग लगभग शून्य हो गए, वो जो डैमेज हो सकता था वोकलिगा और लिंगायत हालांकि ट्रेडिशनली एक साथ वोट नहीं करता है, लेकिन पहली बार देखा जाए कि वोकलिगा और लिंगायत का एक कॉम्बिनेशन बन रहा है साउथ में, जो Bjp बहुत ही मिरेकल की थी पिछली बार, जहां पे लगभग सारी दो सीटों छोड़ के लगभग सारी सीटें जीती थी साउथ में, वो सीटें भी लगभग रिटेन करती जा रही। बैंगलोर रूरल की जैसे कांग्रेस का ट्रेडिशनल सीट रहा है और जेडीएस का भी वहां पे रहा है, लेकिन कांग्रेस रिटेन कर रही है। लेकिन बाकी अदर रीजन में जहां जहां Bjp को लग सकता था कि नुकसान हो रहा है, उसने जेडीएस के साथ समझौता करके उसकी भरपाई करने की पूरी तरह कोशिश की है।
नहीं, ये तो मेरे ख्याल से कांग्रेस, जैसे तेलंगाना में था, तेलंगाना में इस बार सीधे Bjp वर्सेस कांग्रेस लड़ाई दिखाई दे रही है, ऐसे ही कर्नाटक में पहले से होती आई है। ये जिम्मेदारी ज्यादा कांग्रेस की थी कि Bjp को बढ़ने से रोके, क्योंकि दक्षिण में सब जानते हैं कि कर्नाटक ही है जहां पर भारतीय जनता पार्टी स्कोर करती है, लेकिन कांग्रेस ऐसा करती करने में नाकामयाब होती हमको दिखाई दे रही है। Bjp कमोबेश वहीं पहुंचती हुई जहां पर वो 2019 में थी। हर्षवर्धन जी, कैसे देखेंगे इसको, कांग्रेस की नाकामयाबी या Bjp का अच्छा परफॉर्मेंस?
नहीं, मुझे लगता है कि कांग्रेस की नाकामयाबी से ज्यादा है कि Bjp ने अपने लूप होल्स दुरुस्त किए। देखिए, एक तो बात यह थी कि येदियुरप्पा ड्राइविंग सीट से उतार दिए गए थे और वो एक संदेश गया था। दूसरा ये जो दूसरे बड़े नेता थे उनको भी लग रहा था कि शायद हमारी बात नहीं सुनी जा रही है। अब सोचिए, पूर्व मुख्यमंत्री जगदीश शेट्टार वो कांग्रेस पार्टी में चले जाते हैं, जिनके परिवार में उनके दादाजी, उनके पिताजी, यानी नगर पालिका से लेकर विधायक की पहली सीट आई थी तो शेट्टार परिवार में आई थी। जगदीश शेट्टार अब वापस आ गए। दूसरी जो बड़ी चीज हुई है जिसको वहां ध्यान से देखना चाहिए, कर्नाटक एक कहें कि देश के सबसे विकसित राज्यों में है। अगर हम पर कैपिटा इनकम की बात करें तो तीसरा राज्य है जहां सबसे ज्यादा पैसे लोगों की जेब में जाते हैं। पिछले कुछ समय में जो फ्रीबीज पॉलिटिक्स वहां शुरू हुई है, वहां के लोग उसको पसंद नहीं करते हैं। कई हमने ऐसी घटनाएं देखी जिसको लेकर रिएक्शन दिखा। वोक्कलिगा और लिंगायत वोट वो एक साथ पूरी तरह से आएगा ये मैं अभी भी नहीं मानता हूं, लेकिन कई सीटों पर जो नुकसान हो रहा था भारतीय जनता पार्टी को, विशेष करके जिसको हम कहते हैं जिन सीटों पर जेडीएस या कहें कि मुस्लिम वोटों वाला जो समीकरण था जो पूरी तरह से कांग्रेस के पक्ष में चला गया, वो इस बार उस तरह से जाता हुआ नहीं दिखेगा। वो मुस्लिम वोट उधर जाएंगे लेकिन वोक्कलिगा उनके सपोर्ट में नहीं खड़ा होगा। मेरा यह मानना है कि भारतीय जनता पार्टी कमोबेश इन्हीं लगभग इसी स्थिति में रहने वाली है। कुछ सीटें हैं जहां उसको तुमकुर है, कोप्पल है, ऐसी कुछ सीटें हैं, चार पांच सीटें जहां उसको मुश्किल है। अब अगर वो वहां कुछ दुरुस्त कर लेगी तो पुराना आंकड़ा बरकरार रहेगा, नहीं तो लगभग ये जो सर्वे में दिख रहा है इसके आसपास का आंकड़ा होगा।
बिल्कुल, तो इन्हीं इन्हीं अब सीटों पर बात कर लेते हैं, वो वीआईपी सीट है जिस पर सबकी नजर है। शिमोगा सीट की सबसे पहले बात करते हैं। दो बार से Karnataka BJP president B Y Raghavendra इसके यहाँ के सांसद है। बी वाई राघवेंद्र कर्नाटक के पूर्व सीएम है। बी वाई राघवेंद्र येदियुरप्पा के बेटे हैं और उन्होंने 2019 में जेडीएस कैंडिडेट को 2.5 लाख वोटों से हराया था और इस बार बीजेपी जेडीएस का गठबंधन होने से उनकी मजबूती और ज्यादा बढ़ सकती है। और शिवमोगा की सीट 2009 से ही बीजेपी जीत रही है। ऐसे में ओपिनियन पोल में भी शिवमोगा की सीट बीजेपी के खाते में ही दिखाई दे रही है। बी वाई राघवेंद्र ही वहां से चुनाव जीत सकते हैं इन ओपिनियन पोल के मुताबिक। अब
इसमें कोई ज्यादा हैरानी की बात भी नहीं है सर।
मुझे ये लगता है, देखिए कर्नाटक में यह है कि मुद्दे अलग अलग होते हैं विधानसभा और लोकसभा के।
शिवमोगा की सीट एक बार फिर बीजेपी निकाली।
पिछले एक बार भी यही हुआ कि लोकसभा में उनको ज़्यादा सीटें आया और विधानसभा में कम।
जी।
और इस बार ये भी हो गया था विधानसभा में एक परसेप्शन हो गया कि यहाँ पे भ्रष्टाचार बहुत हो गया है जब भाजपा की सरकार थी कर्नाटक में, और इनका कोई लीडर भी नहीं था कर्नाटक में भाजपा का जो काउंटर कर सके। जैसे लोकसभा में यह है कि फ़ायदा इनका यह है कि इन्होंने मोदी को प्रोजेक्ट किया है प्राइम मिनिस्टर, और वो काफ़ी फ़र्क पड़ता है क्योंकि कांग्रेस का तो अभी तक उतना बेस नहीं बना है लोकसभा के लिए, इसलिए इसी का फ़ायदा बीजेपी उठा रही है।
जी।
शायद ये जो सीटें कम हुई है ये ये इसी कारण हो सकता है कि थोड़ा सा इम्पैक्ट जो असेंबली का है शायद उसका थोड़ा पड़ा है, हल्का सा।
ठीक। सर दो तीन सीटों की और बात हम कर लें।
हालांकि इसमें इसमें सौरभ जी,
एक सीट का, एक चीज़ का मैं जिक्र कर दूं कि जैसे कर्नाटक, तेलंगाना का हमने जिक्र किया, वही स्थिति कर्नाटक में है। कर्नाटक में भी बीजेपी लीडरशिप क्राइसिस से जूझ रही है और कर्नाटक में रेवंत रेड्डी से भी ज़्यादा मजबूत लीडर डी के शिवकुमार हैं। भले ही सिद्धारमैया साहब वहाँ पर चीफ मिनिस्टर हैं, लेकिन कांग्रेस के लीडर डी के शिवकुमार हैं और डी के शिवकुमार के मुकाबले में भारतीय जनता पार्टी के पास लीडर नहीं है। मोदी जी का जो नाम है उस वजह से ही आपको यहाँ पर दिख रही है भारतीय जनता पार्टी आते हुए। हालांकि मुझे ये इसमें भी आशंका है कि वो 22 प्लस 2 24 पर आ जाए, क्योंकि एक तो जो वोक्कलिगा वोट है वो लिंगायत के साथ 80 परसेंट तो नहीं जाने वाला। और जेडीएस के Bjp के साथ आने से जो माइनॉरिटी वोट है वो कांग्रेस की तरफ चला जाएगा। तो ये मैक्सिमम 20 सीटों पर एनडीए को मैं देख रहा हूं आज की तारीख में, और वो सिर्फ मोदी की लीडरशिप की वजह से, भारतीय जनता पार्टी की वजह से नहीं आएगा, क्योंकि डी के शिवकुमार कांग्रेस के मजबूत लीडर।
आपने आप आपने कहा एनडीए मैक्सिमम ट्वेंटी, मतलब इससे चार कम।
एनडीए मैक्सिमम तो हाँ।
अच्छा ठीक है,
नहीं, इसमें एक एक चीज में जरूर देखिए, आप भारतीय जनता पार्टी जो आप कहते हैं ना, तो उसको और अच्छे से उदाहरण से समझना हो तो जो झारखंड में स्थिति थी, जो रघुवर दास को लेकर जो सेंटिमेंट था वो बासवराज बोम्मई को लेकर था, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने उस लीडरशिप क्राइसिस को खत्म कर दिया है। जो बी वाई विजयेंद्र हैं, जो येदियुरप्पा के बेटे हैं, वो बहुत मजबूत नेता के तौर पर जाने जाते हैं। और मेरा ये मानना है कि जो पार्टी के नेता नाराज थे पिछले छह महीने में, जिस तरह से वहां दिखा है, जो पार्टी के प्रोग्राम्स दिखे और जिस तरह से वो लड़ती हुई दिखी है, मुझे लगता है कि आंकड़े इसी के इर्द गिर्द ही रहने वाले हैं।
बिल्कुल, अब मैं जरा जरा कुछ सीटों की बात कर लेते हैं, कुछ वीआईपी सीटों की बात कर लेते हैं।
आते हैं सर जरा कई कई सारी वीआईपी सीटें हैं
बेंगलोर नॉर्थ की सबसे पहले बात करते हैं। पूर्व सीएम और पूर्व केंद्रीय मंत्री सदानंद गौड़ा की ये सीट है। 2004 से यहां लगातार Bjp जीत रही है और 2019 में Bjp के सदानंद गौड़ा ने कांग्रेस को पौने दो लाख वोटों से हराया था। इससे पहले इस सीट पर तेरह हजार तेरह बार कांग्रेस और एक बार जनता दल के सांसद रहे हैं और opinion poll के मुताबिक बेंगलोर उत्तर की सीट Bjp जीत रही है, यानी कि सदानंद गौड़ा इस बार भी अपनी सीट को जीत लेंगे। अब बात उडुपी चिकमंगलूर की करते हैं। दो बार से शोभा करंदलाजे वहां से सांसद हैं। शोभा करंदलाजे पूर्व सीएम येदियुरप्पा की सबसे विश्वास पात्र मानी जाती है। 2019 में शोभा करंदलाजे ने जेडीएस को लगभग चार लाख वोटों से हराया था। चिकमंगलुरु सीट से देश की पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी भी सांसद रही है, वो भी चुनाव लड़ चुकी है और इंदिरा गांधी के समय ये नारा भी दिया जाता था, जिसने चुनावी नारा, जिसने चुनावी फिजा को बदल दिया था, वो नारा था एक शेरनी से ल, एक शेरनी सौ लंगूर चिकमंगलूर चिकमंगलूर। और opinion poll के मुताबिक उडुपी चिकमंगलूर की सीट भी Bjp जीत रही है। सौरभ, शोभा करंदलाजे एक बार फिर से सीट जीत रही है।
जहां बिल्कुल इस बैंगलोर दक्षिण, साउथ बैंगलोर की जो सीट है, यहां Bjp के यंग लीडर तेजस्वी सूर्या चुनाव लड़ते आए हैं। 2019 का चुनाव उन्होंने सवा तीन लाख से ज्यादा वोटों से जीता था और एक बार फिर सर्वे हमारा बता रहा है कि वो ये सीट निकाल सकते हैं और ये आसान जीत साबित होगी उनके लिए। उनसे पहले छह बार लगातार Bjp के एक बहुत सीनियर लीडर अनंत कुमार यहां से सांसद रहे थे, तो ये सीट एक बार फिर Bjp के पास जाती हुई दिखाई दे रही है।
अनंत कुमार की सीट रही है।
और अब बात करते हैं चिकोड़ी सीट की। Bjp के अन्ना साहेब शंकर जोले वो सांसद हैं यहां से। 2019 में उन्होंने कांग्रेस को हराया था लगभग पौने दो लाख वोट से और opinion poll के मुताबिक इस बार कांग्रेस के पास चिकोड़ी की सीट जाती हुई दिखाई दे रही है। गुलबर्गा की बात करें तो कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की सीट है। 2019 में Bjp के डॉक्टर उमेश जाधव ने मल्लिकार्जुन खड़गे को लगभग एक लाख वोटों से यहां से हरा दिया था, लेकिन opinion poll के मुताबिक इस बार यह सीट कांग्रेस पार्टी को जा सकती है। तो चिक्कोड़ी सीट जो है, गुलबर्गा की सीट माफ कीजिएगा, एक बार फिर Bjp से वापस ले, सक, ले सकती है कांग्रेस पार्टी।
बैंगलोर रूरल तीन बार से डीके सुरेश यहां से आ, सांसद बनकर के आ रहे हैं, कर्नाटक के डिप्टी सीएम और कांग्रेस के संकट मोचक डीके शिवकुमार के भाई हैं और इन्होंने पीछे पीछे एक बड़ा विवादास्पद बयान भी दिया था, आ, उसको लेकर प्रधानमंत्री ने भी रिएक्ट किया देश की संसद में नॉर्थ साउथ डिवाइड को लेकर के। 2019 में डीके सुरेश ने Bjp को यहां 2 लाख वोट से हराया था और opinion poll के मुताबिक एक बार फिर यहां से कांग्रेस पार्टी जीत सकती है। चामराजनगर की बात करें, 2019 में Bjp के पास ये सीट थी, ये सीट फिलहाल खाली है क्योंकि उस वक्त जीतने वाले बी श्रीनिवास ने लोकसभा से इस्तीफा दे दिया है, वो फिलहाल नजागुंड से विधायक हैं।
लेकिन चामराजनगर भारतीय जनता पार्टी के लिए कठिन सीट है।
ये सीट भी
चामराजनगर में भारतीय जनता पार्टी के लिए जीतना बहुत मुश्किल होगा।
बिल्कुल सही है। अब वैसे ही बैंगलोर रूरल कांग्रेस के लिए भी कठिन है, क्योंकि संभावना यही है कि एच डी कुमारस्वामी वहां से चुनाव लड़ेंगे और जिसमें हो सकता है कि Bjp का सपोर्ट के साथ वो सीट निकाले और डीके डीके सुरेश के लिए ये सीट बहुत मुश्किल होने वाली है इस बार।
अठारह सौ वोटों से जीती थी चामराजनगर सिर्फ,
और देखिए, एक बड़े फायर ब्रांड लीडर हुआ करते थे, अब आजकल उनकी चर्चा कम होती है, अनंत हेगड़े साढ़े चार लाख से अधिक अंतर से जीती थी उत्तर कन्नड़ सीट। वहां भारतीय जनता पार्टी बहुत स्ट्रांग होल्ड है, बहुत बड़े नेता हैं, मतलब उनका प्रभाव बहुत ज्यादा है।
ठीक है।
लेकिन उनको टिकट मिलेगा नहीं, उनका स्वास्थ्य बहुत खराब चल रहा है अभी।
टी, टी राघवन हमारे साउथ इंडिया ब्यूरो चीफ, वो जुड़ गए हमारे साथ। राघवन, देखिए दो स्टेट्स की हमने इससे पहले तेलंगाना की बात की थी, उस पर भी आपकी राय जरूर जानना चाहेंगे, और अब कर्नाटक का सर्वे दिखा रहे हैं। तेलंगाना में भारतीय जनता पार्टी 5 और कांग्रेस 9, और कर्नाटक में आते हैं तो Bjp 22 सीटों पर जेडीएस के साथ मिलाकर 24, मतलब जेडीएस को 2 और कांग्रेस को 4 सीटें। आ, कैसे देखेंगे आप दोनों स्टेट्स में जो सर्वे दिखा रहा है?
जी देखिए, जहां तक तेलंगाना की बात है, कह सकते हैं सौरभ की मोमेंटम जो है फिलहाल Bjp के पक्ष में वहां पर नजर आ रहा है। मेरा ये अनुमान है कि अगर आज वहां पर चुनाव हो जाए तो कम से कम छह सीट Bjp जीत सकती है। Bjp के जो वहां के प्रदेश नेता जिनसे हम लगातार बातचीत करते रहते हैं, जिसमें बंडी संजय कुमार जिनका नाम आपने भी चर्चा में जिक्र किया होगा, वो ये कह रहे हैं कि आठ सीटों पर बहुत ज़्यादा फोकस के साथ वो काम कर रहे हैं। उसमें से छह सीट तो मैं ऐसा मानकर चल रहा हूं कि अगर आज तारीख आज की तारीख में वहां पर चुनाव हो जाए तो छह सीट Bjp वहां निकाल सकती है। बहुत कंफर्टेबल स्थिति में Bjp इस वजह से नजर आ रही है क्योंकि वहां पर बीआरएस जो है वो पूरी तरह से कमजोर हो गई है और क्योंकि अब सीधा मुकाबला कांग्रेस से होने जा रहा है Bjp का, तो ऐसा लगता है कि वहां पर Bjp को थोड़ा फायदा वहां पर होगा। जहां तक कर्नाटक की बात कर लें, यहां पर एक नैरेटिव जिसकी चर्चा पूरे देश में है, मोदी की गारंटी। आप इस बात को आप मानेंगे मेरी बात को कि ये जो नैरेटिव है, कह सकते हैं कि कर्नाटका के कांग्रेस के इलेक्शन कैंपेन से शुरू हुआ था, जहां पर पांच गारंटी की घोषणा कर्नाटका कांग्रेस ने की थी और उसके बाद हमने देखा कि विधानसभा चुनाव में बहुत जबरदस्त बहुमत के साथ कांग्रेस ने सरकार बनाई थी। यहां पर यह कहना बहुत जरूरी होगा कि अगर हम अर्बन एरियाज की बा, बात करें, चाहे जिसमें बेंगलुरु की तीन सीटें शामिल है, उसके अलावा रामनगरा की सीटें शामिल है, साउथ कर्नाटका की सीटें शामिल है, यहाँ पर उस गारंटीज का असर कह सकते हैं कि अब कम हो गया, लोगों को लगने लगा है कि विधानसभा चुनाव पार्टी ने जीत लिया। लेकिन रूरल एरियाज में अभी भी कांग्रेस की गारंटी बहुत जबरदस्त तरीके से काम कर रही है और ये हमें नजर आता है। लेकिन उसका मुकाबला इस बार लोकसभा चुनाव में चूंकि मोदी जी के व्यक्तित्व उनके चेहरे से है, इसलिए ऐसा कर्नाटक में कहीं कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि मोदी जी के चेहरे पर Bjp को एक ज़बरदस्त कामयाबी मिल सकती है। हालांकि कांग्रेस के जो नेता हैं डी के शिवकुमार, वो पूरी कोशिश कर रहे हैं कि इस बार ऐसे चेहरों को मैदान में उतारा जाए जो Bjp के चेहरों से कड़ा मुकाबला कर सकें। आपको याद होगा कि पहली लिस्ट में कर्नाटक का जिक्र भी पार्टी की तरफ से नहीं किया गया जब एक सौ पचानवे उम्मीदवारों की लिस्ट आई। इसकी बड़ी वजह यह भी है कि यहाँ पर पंद्रह से सत्रह ऐसे सिटिंग एमपीज हैं जिनके बारे में कहा जा रहा है कि उनके खिलाफ एक इनकम्बेंसी है, एक एंटी इनकम्बेंसी का वो सामना कर रहे हैं। और दूसरी बात, 2019 का एक छोटा सा जिक्र कर देता हूं, जब कांग्रेस और जेडीएस पहली बार कंबाइन होकर चुनाव लड़े थे और सूपड़ा साफ कर दिया था Bjp ने, 25 सीटें प्लस एक इंडिपेंडेंट को भी Bjp जिताकर लाई थी। लेकिन इस बार इसका उल्टा है, इस बार Bjp और जेडीएस साथ में है, तो कांग्रेस को ऐसा लगता है कि ये जो कॉम्बिनेशन है वो कर्नाटक में वर्कआउट नहीं करता, इसलिए कांग्रेस वहां पर कुछ न कुछ ऐसी भूमिका देख रही है, ऐसी जगह देख रही है जहां पर वो जेडीएस को टारगेट करते हुए Bjp को भी हरा सके। कुमार स्वामी, जिसका जिक्र करना बहुत जरूरी है, मंड्या सीट वो देख रहे हैं, बेंगलुरु रूरल से वो चुनाव लड़ने की बात कर रहे हैं। तो ऐसे में देखना होगा कि कॉम्बिनेशन कैसे वर्कआउट करता है। पांच सीटों की मांग की गई है, ऐसा लग रहा है तीन सीटों पर जेडीएस सेटल हो जाएगी, लेकिन ये कॉम्बिनेशन क्या वर्क करता है, क्या वोक्कलिगा और लिंगायत कम्युनिटी दोनों एक साथ आकर Bjp के पक्ष में, जेडीएस के पक्ष में वोट डालते हैं, या फिर कांग्रेस का जो एक दलित और मुस्लिम कॉम्बिनेशन जो है वो जबरदस्त तरीके से विधानसभा में काम किया था, ये उनके पक्ष में अभी भी इंटैक्ट रहता है, ये देखने वाली बात होगी। कुल मिलाकर कर्नाटका का चुनाव बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है और कर्नाटका में शायद कुछ नुकसान Bjp भांप रही है, यही वजह है कि हम देख रहे हैं कि बाकी सदर्न स्टेट में Bjp का फोकस बहुत ज्यादा गंभीरता से Bjp खुद प्रधानमंत्री ने मोर्चा संभाला हुआ है।
जी बिल्कुल ठीक राघवन। आ, बाकी राज्यों में लेकिन क्या परिस्थिति, अब हम देखिए वहां पहुंच गए जहां हमने सबसे पहले आज का ओपिनियन पोल शुरू करते हुए हमने हमारे गेस्ट से उनकी राय मांगी थी, तमिलनाडु, केरल, आंध्र प्रदेश, क्योंकि ये अभी तक तेलंगाना, कर्नाटक वो राज्य हैं जहां पर कम से कम हमें इस बात को लेकर के आ, कोई सवाल नहीं पूछना पड़ा कि यहां पर क्या खाता खुलेगा। कर्नाटक में तो जबरदस्त स्वीप वाली परिस्थिति में Bjp रही दो चुनाव में पिछले, और तेलंगाना में आ, अब वो उसका एक जनाधार है। अब हम बढ़ते हैं उस राज्य की ओर जहां से Bjp को बहुत उम्मीदें हैं और वो है केरल। केरल की 20 सीटें और जब माफ कीजिएगा तमिलनाडु,
तमिलनाडु की बात करेंगे सौरभ, पहले तमिलनाडु पुडुचेरी की जहां 40 सीट है, लेकिन Bjp का खाता यहां पर 2019 में नहीं खुल पाया था। लेकिन इस बार देखिए ओपिनियन पोल में Bjp को पांच सीटें मिल रही है, लेकिन यहां पर लीड डीएमके कर रही है।
ये बहुत बड़ी बात है गोनिका,
डीएमके 20 सीटें, एआईएडीएमके चार सीटें और Bjp के लिए बहुत बड़ी बात है कि पांच सीटें Bjp को तमिलनाडु में मिल रही है, कांग्रेस को छह और अन्य के खाते में पांच सीटें जा रही है। सौरभ, ये सरप्राइजिंग लग रहा है कि पांच सीटें जो 2019 में Bjp एक भी नहीं जीत पाई थी वो पांच सीटों पर आ गई।
ये चमत्कार से कम नहीं होगा कि Bjp को तमिलनाडु में पांच सीटें मिल रही हैं। चमत्कार Bjp को जो जो लोग वहां काम करते हैं या जिनके पास वहां की रिपोर्ट जाती है उनको शायद ना लगे, लेकिन एक नॉर्मल व्यूअर के लिए Bjp को तमिलनाडु में पांच सीटें आना ये अपने आप में एक बहुत अप्रत्याशित घटना है और है भी।
Surprising, very surprising, I doubt very much, sorry.
Bjp का वहां पर अभी तक कोई जनाधार नहीं रहा, Bjp ने वहां पर कोई सीट नहीं निकाली, पिछले 2019 में शून्य पर थी। और हमारा सर्वे कह रहा है कि तमिलनाडु में Bjp पांच सीटें जीत सकती है, डीएमके 20, एआईएडीएमके 4, कांग्रेस पार्टी 6 सीटें और अन्य 5। मतलब अब ये इसी से आप अंदाजा लगा लें कि Bjp और कांग्रेस लग बिल्कुल बराबरी आप पर आकर खड़े खड़ी होती हुई दिखाई दे रही है, ये हमारा सर्वे कह रहा है। और दक्षिण में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो प्रयास लगातार करते रहे, खासतौर पर तमिलनाडु को लेकर के अपने हर भाषण में तमिलनाडु का जिक्र करना, तमिलनाडु की संस्कृति का जिक्र करना, ये उन्होंने कभी छोड़ा नहीं
जयललिता का जिक्र करना, जयललिता का जिक्र प्रधानमंत्री बहुत बार करते हैं।
और उसका सिला ऐसा लग रहा है कि इस चुनाव में Bjp को मिल रहा है। पांच सीटें Bjp निकाल सकती है तमिलनाडु के अंदर। ये ऐसा, और यूपी जैसे स्टेट के अंदर अगर 40-50 सीटें मिलना जितनी बड़ी बात होती है, तमिलनाडु में पांच सीटें मिलना भी उस लगभग वैसी बात है Bjp के लिए। भावेश, ये करिश्मा कैसे हो रहा है?
देखिए, तीन चार वजह है जो आप इसको गौर करने होगी। 2014 में मैं बहुत बहुत दिनों से इस बारे में डिस्कस कर, 2014 में Bjp का किसी के साथ अलायंस नहीं था, छोटी छोटी पार्टियों के साथ अलायंस था। तभी Bjp वहां पे चार सीटों पे फाइट में थी, एक सीट जीती थी, तीन सीटों पर नंबर टू पार्टी थी, जिसमें दो सीटें बहुत क्लोज मारे थे, एक कोयम्बटूर और एक पोलाची सीट थी, सॉरी वेलोर सीट थी। Bjp 2019 में पांच सीटों पर चुनाव था। इन चारों सीट जो हमने अभी डिस्कस किया, उन चारों सीट पर उन्होंने अपना कैंडिडेट नहीं दिया था, वहां पे एआईडीएमके और अदर पार्टी की थी। इन दस सीटों पर Bjp का फोकस बहुत दिनों से है, उसमें चार पांच वजह उसका मैं बताता हूँ। जो कोयम्बटूर सीट है, कन्याकुमारी सीट है, कोयम्बटूर में बहुत ज़्यादा हिंदी भाषी लोग रहते हैं, उसका एक असर दिखता जा रहा है। जो कन्याकुमारी वहाँ पे एक नादर कम्युनिटी है, जिसका जो बेस है लगभग जो Bjp की जो अपनी जो संस्कृति है, जो एक आइडियोलॉजी है, उससे मैच करता है। तीसरा जो Bjp का एक फोकस देखेंगे, जो Bjp के जो वहाँ पे प्रेसिडेंट है अन्नामलाई, वो गोंडर कम्युनिटी से आता है, जिस जो जिसी कम्युनिटी उसी कम्युनिटी से जो पलानी स्वामी जो वहाँ के उसी कम्युनिटी से आते हैं, उनका एक अच्छा खासा आधार है। और जिस तरह से उन्होंने पिछले दिनों में एक कैंपेन चलाया हुआ है डीएमके के खिलाफ, उस तरह दिख रहा है जो एंटी डीएमके वोट है वो उसमें सबसे ज्यादा बड़ी बेनिफिशियरी Bjp बन के उभर रही है। एक बड़े यंग फेस है Bjp का, जो जिस, जिस तरह हम लोग बात कर रहे थे मोदी की गारंटी, उसका असर वहां पे दिख रहा है। और Bjp का जिस तरह का कॉम्बिनेशन है, जैसे आप बात कर रहे थे कि तमिलनाडु में द्रविडियन पार्टी, देखिए वहां पे हो क्या रहा है, दो द्रविडियन पार्टी, इस बार एआईडीएम के साथ के साथ Bjp का अलायंस ना होना Bjp के लिए एक तरह से बेनिफिशियरी है। मैं आपको हिस्टोरिकल डेटा बता सकता हूं, Bjp के लिए कभी भी द्रविडियन पार्टी के साथ गठबंधन फायदेमंद नहीं रहा। आप देखें 2014 में चार सीटों पे Bjp फाइट में थी, 2019 का डेटा उठा के देखें तो कहीं भी फाइट में नहीं थी, नंबर टू पे जरूर थी लेकिन फाइट में नहीं थी। उसी तरह दो द्रविडियन पार्टी जब आपस में भिड़ती है तो जो एक सर्टेन कम्युनिटी है जिसके मन में रहता है कि वो सनातनी का साथ है, वहां पे Bjp को अच्छा खासा बेनिफिशियरी होता दिखता है।
जी अच्छा देखिए, अभी हम तमिलनाडु की बात कर रहे हैं तो ये तस्वीर आपके सामने लाइव तस्वीर है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त तमिलनाडु में ही है।
மாண்புமிகு பாரத பிரதமர் திரு நரேந்திர மோடி அவர்களுக்கு தமிழக மக்களின் சார்பாக மிகவும் பணிவான வணக்கங்களை தெரிவித்துக்
तो लगातार प्रधानमंत्री के दौरे इस वक्त हम देख रहे हैं दक्षिण के राज्यों में चल रहे हैं। सबसे पहले तेलंगाना में आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे, आदिलाबाद में उन्होंने भाषण दिया, सब मोदी, मैं मोदी परिवार, इसका उन्होंने जिक्र किया। और अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तमिलनाडु में पहुंचे हुए हैं।
மாண்புமிகு பாரத பிரதமர் திரு நரேந்திர மோடி அவர்களுக்கு தமிழக மக்களின் சார்பாக மிகவும் பணிவான வணக்கங்களை தெரிவித்துக் கொள்கிறோம்.
चेन्नई में इस वक्त प्रधानमंत्री की ये रैली चल रही है। तो लगातार दक्षिण पर जो फोकस है Bjp का, वो कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री के दौरों में दिखाई दे रहा है कि लगातार 2014 से लेकर अब तक प्रधानमंत्री कई बार दक्षिण जा चुके हैं।
நமது ஆற்றல் மிகு
खासतौर पर 2019 के बाद ये दौरे लगातार बढ़ रहे हैं और चुनाव के नजदीक आते आते ये दौरे अब इसलिए भी ज्यादा बढ़ गए हैं क्योंकि दक्षिण को लेकर Bjp को जो संकेत मिल रहे हैं, जो प्रधानमंत्री भी अपनी बैठक में कल मंत्रिमंडल में कह चुके हैं कि किस तरीके से दक्षिण से उनको पॉजिटिव रिस्पांस मिल रहा है और यही वजह है कि दक्षिण के द्वार खोलने के लिए Bjp इस वक्त लगातार कोशिश कर रही है कि फोकस किया जाए दक्षिण के राज्यों पर।
நன்றிகள் அண்ணா.
तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त ये रैली कर रहे हैं।
और जो जिस जिन्होंने जिन्होंने दक्षिण भारत में तमिलनाडु में Bjp के लिए इस वक्त जबरदस्त माहौल बनाया है, प्रदेश अध्यक्ष अन्नामलाई, वो अभी शॉल उड़ा रहे थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। और ये तस्वीरें आप देख रहे हैं लाइव, जहां एक सभा में पहुंचे हैं तमिलनाडु में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। तो चार सीटें Bjp को, जो सीटें Bjp जीत रही है उनके नाम भी हम बता सकते हैं। चार सीटें तो कम से कम हमारे पास है, पांचवी मुझे लगता है कि भावेश ही खोल देंगे।
पांचवी पुडुचेरी की सीट है जो, क्योंकि यस पुडुचेरी में वैसे ट्रेडिशनली एनआर कांग्रेस वहाँ पे चुनाव लड़ती, लेकिन इस बार ये घोषणा हो गया कि Bjp वहाँ पे अपना कैंडिडेट देगी।
जी हाँ, पुडुचेरी अलग है, उसके अलावा कोयम्बटूर, रामनाथपुरम, कन्याकुमारी और वेल्लोर।
क्योंकि Bjp वहाँ पे नंबर टू पार्टी है तो नंबर वन जो वहाँ पे जो सीएम है उनकी पार्टी और Bjp, उनका जीतना बहुत आसान है, इसलिए।
अरे सर, अभी आपने कहा था कि Bjp के ऊपर आउटसाइडर टैग लगा हुआ है तमिलनाडु के, जहां तक सवाल आता है,
मेरे को पता नहीं पांच आई, मेरे को तो अभी भी डाउट लग रहा है, आई मे बी रॉन्ग, मैं भी मैं शायद गलत भी हो सकता हूँ, मेरे को साबित हो सकता हूँ, मगर मेरे को लग रहा है पांच थोड़ा ज़्यादा ही है, हाई साइड।
हैरानी होगी आपको।
कितनी सीटें सर आपको लग रही है?
मैं तो एक या दो आ जाए बहुत बड़ी बात हो।
मैं आपको सीट बता रहा हूं, आप बताइएगा। नहीं, इन्होंने जो सर्वे में दिखाया है कोयम्बटूर, रामनाथपुरम, कन्याकुमारी, वेल्लोर और पुडुचेरी।
नहीं देखिए, कोयम्बतूर है पालाघाट के बॉर्डर पे, जहाँ पे पालाघाट में भाजपा का स्ट्रांग है, माने थोड़ा सा शायद उसका असर हो सकता है। और दूसरा है कोयम्बतूर तिरुपुर में काफ़ी लोग यहाँ से वहाँ काम करने जाते हैं,
बहुत सारे काम कर
बिल्कुल बिल्कुल, हिंदी भाषी बहुत है वहाँ।
टेक्सटाइल्स, टेक्सटाइल मिल्स, ये इसका बेनिफिट हो सकता है। उसके अलावा मेरे को I don't, मेरे को लगता है बहुत मुश्किल है।
नहीं, उसके अलावा भी मैं कुछ सीटें बता दूं जहां पे Bjp बहुत अच्छा फाइट में, एक मदुरई सीट हो गया, चेन्नई की दो सीटें हैं, उसके बाद एक और सीट है जिसका मैं नाम भूला, लेकिन चार पांच ऐसी सीटें हैं जहां पे Bjp अभी भी फाइट में है। हालांकि हम अभी की सर्वे करें जहां पे Bjp को एज है, इसलिए हम बता रहे हैं, हो सकता है आगे वाले दिनों में Bjp और अच्छा कर ले और खराब कर ले।
देखो मेरे को एक ही Bjp का एक तरह से फायदा हो सकता है अगर ये डीएमके एडीएमके का जो लड़ाई है, जो वोट काटेंगे शायद आ, बस वो उसी में थोड़ा बहुत Bjp का फायदा हो सकता है बस।
बिल्कुल वही मैं आपको कह रहा था कि दो द्रविडियन पार्टी के बीच में, बिल्कुल मैं वही बात देख रहा, दो
इसमें एक और चीज है
इस
द्रविडियन पार्टी के बीच में लड़ाई में Bjp को फायदा है।
जहां, मगर ये अगेन it depends करता है, क्योंकि दूसरा है कि एआईडीएमके का लीडरशिप इतना स्ट्रांग नहीं है।
इसी को लेकर हम हमारे साउथ के ब्यूरो चीफ राघवन से हम जान लेते हैं कि क्या उनको ग्राउंड पर ऐसा लग रहा है कि एआईएडीएमके और डीएमके की लड़ाई में Bjp पांच सीटें ले जाएगी।
राघवन, पांच सीटें Bjp जीत रही है ये ओपिनियन पोल के मुताबिक, 20 सीटें डीएमके और इसके अलावा एआईएडीएमके को भी चार सीटें मिल रही है। आपको कैसा लग रहा है ये ओपिनियन पोल, कितना सरप्राइजिंग आपके लिए है या फिर ग्राउंड पर सिचुएशन कैसी आपको लग रहा है कि Bjp के खाते में पांच आ सकती हैं?
जी देखिए, थोड़ा सा फार फेच लग रहा है क्योंकि पांच सीटें जीतना अभी भी Bjp के लिए बहुत मुश्किल है वहां पर, ऐसा लगता है। लेकिन जो चीजें Bjp के लिए प्लस हुई है मैं आपको बहुत जल्दी जल्दी उसका जिक्र कर देता हूं। पहली बात, जो नॉर्थ इंडियन पार्टी जिसे कहा जा रहा था, अब तक हमने देखा कि 2014 के इलेक्शंस भी हमने तमिलनाडु में कवर किए थे गोनी का, और जबरदस्त भीड़ प्रधानमंत्री की रैलियों में वहां पर जुटती थी। लेकिन नतीजा जब आया तब सिर्फ एक कन्याकुमारी की सीट Bjp निकाल पाई थी। लेकिन उस वक्त भी ऐसा लग रहा था कि Bjp के पक्ष में माहौल है, पांच फीसदी से कुछ ज्यादा वोट परसेंटेज था। 2019 में देखा कि एआईडीएमके के साथ गठबंधन में Bjp ने चुनाव लड़ा था, उस वक्त भी उम्मीद की जाती कि Bjp वो गठबंधन जो एनडीए है वो कम से कम तीन सीटें जीतेगा, लेकिन सिर्फ एक रविंद्रनाथ जो ओपीएस के बेटे हैं उन्होंने एक सीट जीती थी और Bjp का खुद का वोट परसेंटेज है वो तीन पर दशमलव कुछ परसेंट रह गया था, यानी 2014 से दो फीसदी और घट गया था। इस बार क्या प्लस है Bjp के लिए वो हम बहुत क्विकली बताते हैं। सबसे बड़ा प्लस, जैसे सौरभ ने जिक्र किया था कि अन्नामलई हैं, उन्होंने एक परसेप्शन कह सकते हैं कि Bjp के फेवर में तमिलनाडु में बदला है। जो युवा वोट हैं वो Bjp की तरफ बहुत ज्यादा अट्रैक्ट हो रहे हैं, ऐसा ग्राउंड पर देखने को मिल रहा है। उनका जो येन मन येन मक्कल जो यात्रा उन्होंने पूरी दो सौ चौंतीस असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी में निकाली, उसमें कम से कम कह सकते हैं कि Bjp का एक्सेप्टेंस लेवल जो है तमिलनाडु में वो बढ़ गया। जो टैग जो था नॉर्थ इंडियन पार्टी, उस टैग से Bjp को छुटकारा इस बार मिल जाएगा, ये बहुत साफ नजर आ रहा है तमिलनाडु में। जिन सीटों का जिक्र हमारे जो विशेषज्ञ हैं भावेश वो भी कर रहे थे, कमोबेश ऐसी ही सीटें जिसमें कोयम्बटूर है, कन्याकुमारी है, चेन्नई सेंट्रल की एक सीट है जिसके बारे में बहुत ज्यादा चर्चा है। ये कहा जा रहा है कि वहां से जो हमारे विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर, उनको उतारने की Bjp सौंप रही, सोच रही है।
जी
वहां पर दयानिधि मारन डीएमके के स्ट्रांग लीडर हैं, वो लगातार वहां से एमपी बनते रहे। लेकिन वहां पर एक नॉर्थ इंडियन वोट बैंक बहुत बड़ा है, साहूकारपेट इलाका है, करीब कहते हैं कि दो ढाई लाख लोग वहां पर रहते हैं, तो साठ सत्तर हजार वोट वहां पर Bjp के पक्ष में जाते हुए दिख सकते हैं। तो ऐसी कई सीटें, एक तेनकासी जिसका जिक्र मैं करना चाहूंगा, वहां पर ऐसा लग रहा है कि Bjp बहुत ज्यादा स्ट्रांग है। वहां पर एक विदेश से आए हुए आईआईटीएन जो है वो Bjp के पक्ष में वहां पर अप्पावू जो है वो काम कर रहे हैं और उनका उनका जो कोरोना से लेकर अब तक का अगर हम वहां पर उनकी जो जिस तरह से जमीन में वो काम कर रहे हैं देख रहे हैं, तो Bjp के पक्ष में एक जोरदार समर्थन वहां पर मिलता हुआ दिख रहा है। तो एक बड़ी कह सकते हैं कि वोट शेयर में मल्टीफोल्ड इजाफा हो सकता है, लेकिन सीटों में कितना कन्वर्ट होगा ये देखने वाली बात होगी।
देखिए, अभी जो आपको हम जो तस्वीरें दिखा रहे हैं ये तमिलनाडु की में किसी सभा में आप भीड़ देख रहे हैं, किसी को लगे कि शायद हम यूपी की कोई आप दिखा रहे हो कि भीड़ है किसी प्रधानमंत्री की सभा में। तमिलनाडु में भी इतनी जबरदस्त रैली जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की हो रही है। अच्छा, वहां कोई बहुत बड़ा सहयोगी नहीं है। ये दोनों जो बड़ी पार्टियां हैं या ये डीएमके डीएमके दोनों में से किसी के साथ Bjp का कोई अलायंस इस बार नहीं है। छोटे दलों के साथ वहां पर वो जाना इस बार Bjp जा रही है। अपने दम पर चुनाव लड़ना इस बार तमिलनाडु में क्या Bjp के पक्ष में जाता हुआ दिखाई दे रहा है? एक तो जो भी कोई आपसे कहे कि फार फेस्ट लग रहा है, पांच सीटें या मुश्किल है या हैरानी होगी, ऐसे में तुरंत भावेश का क्या कैमरा कट करना चाहिए हमको, ये कह रहे हैं ऐसा भावेश
बिल्कुल। और सौरभ, सौरभ एक तस्वीर भी हम जो
नहीं, मुझे
कह रहे हैं।
देख रहे हैं कि भगवान राम की,
पता है, देखिए मुझे पता है, मुझे पता है, चलो राघवन तो मेरे बहुत अच्छे मित्र हैं, लेकिन उन्होंने बहुत सौम्य से भाषा में जवाब दिया। मुझे पता है सोशल मीडिया पे या बहुत से लोग मुझे गाली भी देंगे इस बातों को लेके, पर मैंने उसका रीजन दिया।
हाँ
मैं अभी भी कहता हूँ बहुत सारी वजह है तमिलनाडु में Bjp के अच्छा परफॉर्म करने की। एक और जो बहुत हम लोग बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं, देखिए कांग्रेस वहाँ पे आठ नौ सीटें जीती थी। कांग्रेस का जो ग्राफ था विधानसभा में देखेंगे, कांग्रेस 49 सीटों 49 असेंबली में आ गई थी, विधानसभा में घटते हुए 18 पे आ गई थी। तो कांग्रेस का जो गिरता हुआ ग्राफ है उससे भी Bjp को फायदा होता हुआ दिख रहा है।
त्रिपाठी जी।
नहीं नहीं, देखिए राघवन जो कह रहे हैं, चूंकि वहां से और नजदीक से देख रहे हैं, लेकिन दो तीन चीजें हमें देखनी चाहिए। एक तो मैं ये कह रहा हूं कि दक्षिण भारत नेशनल ऑल्टरनेटिव की तलाश कर रहा है। लंबे समय से क्षेत्रीय राजनीति करते करते दक्षिण के लोग थक गए हैं। तेलंगाना उसका बड़ा उदाहरण है। बीआरएस जिस तरह से साफ हुई है वो अपने आप में बड़ा उदाहरण है। एक और चीज समझिए, जब आप कहते हैं कि द्रविड़ियन राजनीति में जो रहेगा डीएमके डीएमके उसके साथ ही जाएंगे, ये ठीक बात है। सड़सठ के बाद कांग्रेस ने ऐसा मैदान छोड़ा, रणछोड़ हो गए एकदम से कि वहां कुछ बचा नहीं। लेकिन अब आप देखिए, न तो करुणानिधि है न तो जयललिता है। जो लीडरशिप वैक्यूम था उसको कौन भर रहा है? अन्नामलाई भर रहे हैं। और कोई भी पार्टी, कोई भी राजनीतिक दल कैसे खड़ा होता है, दो ही चीजें होती हैं, या तो सेंटिमेंट उसके पक्ष में हो या ऐसी लीडरशिप हो जो लोगों का सेंटिमेंट अपनी तरफ खींच ले। जो एन मन एन बक्कल अपनी भूमि अपने लोग यात्रा है वो उसको करती हुई दिख रही है। अब सीटें कितनी आएंगी ये कह पाना किसी के लिए भी कठिन है, क्योंकि तीन परसेंट और छह परसेंट की बात है। लेकिन तुरंत त्रिपुरा याद आ जाता है, तुरंत बंगाल याद आ जाता है जहां तीन से सतहत्तर विधानसभा पहुंच जाती है, तुरंत बंगाल की दो से अट्ठारह लोकसभा सीटें पहुंच जाती हैं। तो मुश्किल दिखता है, लेकिन जिस तरह से नरेंद्र मोदी तमिल सौराष्ट्र, काशी तमिल संगमम, वो जो प्रयास कर रहे हैं वो दक्षिण भारत के लोगों को लुभा रहा है।
तमिल संगमम,
सीटों में कितना बदलेगा ये तो परिणाम बताएगा।
विजय जी,
देखिए, सबसे बड़ी बात जो कर्नाटक और तेलंगाना में परेशानी थी भारतीय जनता पार्टी को, वो तमिलनाडु में नहीं है। अन्नामलाई बहुत स्ट्रांग लीडर के तौर पर निकल कर आए हैं, भारतीय जनता पार्टी के यंग लीडर हैं और वो एक तेज़ी से उन्होंने वहाँ पर ग्राफ बढ़ाया। दूसरा काम उत्तर प्रदेश की तरह से भारतीय जनता पार्टी ने यहाँ किया है। उत्तर प्रदेश में था कि जो समाजवादी पार्टी के साथ वोट थे एससी के और मायावती के साथ जो एसटी वोट थे, जाटव और यादव वोट, उसके अलावा जितने वोट थे उस पर फोकस करके भारतीय जनता पार्टी ने वहाँ जगह बनाई। इसी तरह से यहाँ पर तमिलनाडु में वो जो डीएमके और एआईडीएमके के अलावा जो वोट है, जो सनातन का जिस तरह से लगातार वहाँ पर चलता रहा, विरोध चला और विरोध के पहले भी एक अलग था, लेकिन उसके अलावा बहुत बड़ी आबादी है जो हिंदू संस्कृति के साथ, हिंदुत्व के साथ जुड़ी हुई है। तमिलनाडु वो राज्य है जहाँ पर सबसे बड़े मंदिर सबसे ज़्यादा हिंदुस्तान के, और प्रधानमंत्री को यदि आप देखें तो तमिलनाडु में उन्होंने जो पूरी दौरे किए हैं, रैली की है, उसमें मंदिरों में ही सबसे ज़्यादा रैली की है। तो वो पूरा का पूरा एक नैरेटिव बदलना और वो जो वैक्यूम है उस वोटर के लिए जो जगह नहीं थी डीएमके और एआईएडीएमके पार्टी के पास, उस वोटर को वो अपने साथ लाने की कोशिश कर रहे हैं। तो वो एक बड़ा बदलाव तमिलनाडु में मैं देख रहा हूँ। सीटें कितनी बदलेगी, क्योंकि सीटों को परसेंटेज में बदलना बहुत मुश्किल काम है। तीन परसेंट, छः परसेंट से या दस परसेंट पर भी कोई सीट निकल पाती है कि नहीं निकल पाती, लेकिन डीएमके एआईडीएमके का जो बचा हुआ वोट है उसके अलावा, और चेन्नई की सीट मुझे लगा, मैं एक महीने विधानसभा चुनावों में तमिलनाडु में रहा हूँ, तो वहाँ पर अब जो है भारतीय जनता पार्टी को लेकर उस तरह की नाराजगी नहीं है, लेकिन तमिलनाडु में भी एक रीजनल सेंटिमेंट तो है ही, उसको आप इग्नोर नहीं कर सकते।
जाहिर तौर पर बिल्कुल।
लेकिन उस रीजनल फैक्टर को क्या के अन्नामलाई बैलेंस कर सकते हैं, क्योंकि लगातार वो यात्रा कर रहे हैं, लोगों के घर घर जा रहे हैं, प्रधानमंत्री बाकायदा उनका हमेशा अप्रिसिएशन करते हैं और अब भी हम देख रहे हैं कि मंच पर प्रधानमंत्री उनके साथ बैठे हैं।
वो Bjp को खड़ा करने में मदद कर रहे हैं
वो तो ठीक है, मगर रीजनल एस्पिरेशन जो है वो टाइम लगेगा उसको थोड़ा से विकल होने में, अलग से सोचने।
वीकन वीकन होने में,
हम लोग यहाँ अक्सर बात करते थे राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा के बाद, ऐसा कैसे हो सकता है कि दक्षिण इससे अछूता रह जाए? बहुत सारे वजहों में से एक वजह तो वो भी होगी,
तो उसी का नतीजा दिख रहा है ना आपको
नहीं
ठीक,
कुछ,
नहीं, थोड़ा बहुत तो दिख रहा है, जैसे ये जो मंदिर का यात्रा वगैरह कर रहे हैं, बट नॉर्थ जैसे उत्तर जैसे जो असर है उतना नहीं है अभी तक, ऐसा नहीं पकड़ा जोर जो उत्तर में राम मंदिर का जो जोश है
वैसा नहीं।
उतना जोर तो पकड़ भी नहीं सकता अचानक से, उतना जोर पकड़े तो 40 में 40 भी आ जाएंगे ना उत्तर
उतना। हाँ
नहीं नहीं, उतना उतना जोर नहीं, आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन आप इसको जरा थोड़ा देखिए ना कि कैसे चीजें।
प्रदेश की तरह।
एक तो ये कि जब आप अन्नामलाई की बात करते हैं, जब हम हिंदी पार्टी कहते हैं तो सिर्फ इतना भर नहीं था, वो वहां कहते थे कि हम ब्राह्मणिकल जो सत्ता है, पावर है, उससे लड़ रहे हैं। उसमें उन्होंने कांग्रेस को भी चिन्हित किया, भारतीय जनता पार्टी को भी चिन्हित किया, लेकिन Bjp की पूरी लीडरशिप अन्नामलाई सहित वो कौन सी है, वो वहां की पिछड़ी और अनुसूचित जाति से। दूसरा क्या है, जब हमने देखा था जब आ, संसद में सेंगोल की स्थापना हुई, जो अधीनम के जो जो वहां से संत आए थे, जो पुजारी आए थे, कमाल की बात यह है कि बहुत से लोग टिप्पणी करते हैं, उनमें से कोई ब्राह्मण नहीं था, वो सब पिछड़ी जाति की पीठियां पीठ है जो अधीनम है। तो तमिलनाडु की राजनीति में एक नए सिरे से भारतीय जनता पार्टी ने जो कोशिश की है वो शायद अभी दिख नहीं रही, टाइम लगेगा। लेकिन मैं फिर से कह रहा हूं, जयललिता जी की पार्टी शून्य हो गई, वो वोटर कहां जाएगा?
वो वैक्यूम भी अभी है।
वो स्टालिन की पार्टी को वोट नहीं करने वाला है, उसको अन्नामलाई में अपना नेता दिख रहा है, उसको नरेंद्र मोदी में जो तमिल एस्पिरेशन है, रीजनल एस्पिरेशन है, और सबसे ज्यादा देश में अगर किसी की चर्चा इधर हो रही है तो तमिल एस्पिरेशंस की होती है, और अन्नामलाई को शायद भारतीय जनता पार्टी इसीलिए थोड़ा जिसको कहते हैं ना कि आउट ऑफ प्रोपोर्शन वो बढ़ावा दे रही, उतना शायद दक्षिण भारत के नेताओं को नहीं बढ़ावा।
बिल्कुल, तो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं जयललिता को वोट देने वाला वही वोटर है जो पांच सीटों के रूप में Bjp को इस वक्त यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो ये हमने बात की तमिलनाडु के पोल की, लेकिन अब बात हम करेंगे ब्रेक के बाद केरल और आंध्र प्रदेश की, जहां पर क्या यही सवाल है कि तमिलनाडु की तरह Bjp का खाता खुल सकता है, क्या वहां पर भी कमल खिल सकता है? छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के बाद केरल और आंध्र के ओपिनियन पोल आपको दिखाएंगे।
स्वागत एक बार फिर आप सभी का। आप देख रहे हैं इंडिया टीवी सीएनएक्स का ओपिनियन पोल और आज हम बात कर रहे हैं दक्षिण भारत की 130 सीटों की पांच राज्य तेलंगाना, कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल और आंध्र प्रदेश। तीन राज्यों की बात हम कर चुके हैं। तेलंगाना में भारतीय जनता पार्टी 2019 से एक सीट ज्यादा, पांच सीट जीत सकती है। बीआरएस दो, कांग्रेस नौ और एआईएमआईएम एक। कर्नाटका में बीजेपी को जहां 25 सीटें मिली थी पिछली बार, इस बार 22 सीटें अपने दम पर जीत सकती है और अपने साथी जेडीएस को मिला दें तो 24 सीटें, जेडीएस को दो सीटें मिलती दिख रही हैं, कांग्रेस को चार और तमिलनाडु और पुडुचेरी की एक सीट जोड़कर 40 सीट बनती है। यहां भी बीजेपी खाता भी खोल रही है और कांग्रेस पार्टी के बराबर लगभग खड़ी होती हुई दिखाई दे रही है। पांच सीटें बीजेपी इस बार तमिलनाडु में जीत सकती है, कांग्रेस छह, एआईएडीएमके चार और डीएमके इस बार भी नंबर एक पार्टी तमिलनाडु की बनती हुई हमें दिखाई दे रही है बीस सीटों के साथ। अब बचते हैं केरल और आंध्र प्रदेश। केरल में बीस सीटें और आंध्र प्रदेश की पच्चीस सीटें, कुल पैंतालीस सीटों का सर्वे आपके सामने भी और हम रखेंगे। कुल मिलाकर 130 में से पिचासी सीटों में से बीजेपी फिलहाल 35 सीटों पर आगे बढ़ती हुई हमको दिखाई दे रही है, 35 सीटें जीत सकती है और आ, बाकी दल जो है मिलाकर 43 सीटें, कांग्रेस 43 सीटें और बाकी दल सात सीटें जीत सकते हैं। अब आपके सामने केरल का सर्वे रखते हैं। केरल की 20 सीटें उतनी ही मुश्किल हैं बीजेपी के लिए जितनी तमिलनाडु की हुआ करती थी और इस बार हमें जो सर्वे बता रहा है वो है कि तमिलनाडु की तरह केरल में भी एक करिश्माई नतीजा बीजेपी को मिल सकता है। तीन सीटें बीजेपी केरल में इस बार जीत सकती है, यानी दक्षिण भारत में तेलंगाना, कर्नाटक, उसके बाद तमिलनाडु के बाद चौथा राज्य केरल बन जा बन सकता है जहां भारतीय जनता पार्टी स्कोर करेगी इस बार।
खाता खुलता दिख रहा है, जीरो से तीन सीटों तक बीजेपी आ रही है और यही वजह कि नजर है लगातार वहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बीजेपी की, और यही वजह है कि दस उम्मीदवार अब तक घोषित कर भी दिए जा चुके हैं।
जी बिल्कुल,
अपने बड़े बड़े चेहरों को बीजेपी वहां से उतार रही है और उसका कहीं ना कहीं नतीजा यहां पर दिखाई भी दे रहा है जो ओपिनियन पोल में कि बीजेपी तीन सीटें फिलहाल केरल में जीतती हुई दिखाई दे रही है, यूडीएफ ग्यारह और एलडीएफ छह सीटें। कितना सरप्राइजिंग फैक्टर कृष्णा सर आपको लग रहा है बीजेपी का तीन सीटें केरला में जीतना?
तीन तो नहीं, एक, एक या दो तो आ सकता है, क्योंकि पालाघाट का शायद थोड़ा जहाँ पे है पोजीशन, बट उससे ज़्यादा मेरे को तीन थोड़ा ज़्यादा ही है, मेरे को थोड़ा ज़्यादा
तीन आपको थोड़ा ज्यादा लग रहा है, नहीं हायर साइड, ठीक जी।
नहीं मुझे नहीं मुझे लगता मुझे लगता है कि तीन सीटें भारतीय जनता पार्टी की केरल में आ सकती है। एक तो सबरीमला मामला के बाद भारतीय जनता पार्टी वहाँ थोड़ी स्ट्रांग हुई वहाँ पर, और उसके अलावा वहाँ पर एजावा समुदाय इस बार भारतीय जनता पार्टी को वहाँ जमीनी स्तर पर सपोर्ट कर रहा है। नायर कम्युनिटी जो जो ए के एंटनी अभी जो स्टेट से लड़ रहे हैं, वो नायर कम्युनिटी भी जो हिंदुओं की एक बड़ी कम्युनिटी जो भारतीय जनता पार्टी के इस बार वहाँ जुड़ते हुए दिख रहे हैं। तो मुझे लग रहा है केरल में भारतीय जनता पार्टी तीन सीटें जीत सकती है, बहुत ज़्यादा सरप्राइजिंग नहीं होगा। तीन सीट मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी इस बार वहाँ जीत सकती है केरल में।
अभी तो मैं आपको एक सीट बताऊंगा, उसमें आपको हारने वाले पर ज्यादा हैरानी होगी। जो, जो सीट बीजेपी को मिल सकती है लेकिन हारने वाले का नाम आपके सामने रखेंगे। नहीं कृष्णा सर, वैसे आपके लिए क्या ज्यादा हैरानी है, तमिलनाडु में बीजेपी की सीट निकलना या केरल में? ज्यादा मुश्किल आप किसको मानते हैं?
मुझे तो लग रहा है केरल में तीन तो काफ़ी ज़्यादा है।
ज्यादा हैरानी वाली ये बात हो जाएगी। अच्छा ठीक है, विजय जी,
देखिए, केरल को यदि देखें राज्य को, तो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का सबसे ज़्यादा काम और सबसे ज़्यादा शाखाएं केरल में।
और वहाँ पर जो एंटी हिंदू कह लें या लेफ्ट कह लें या और जो है उनका जो वायलेंस फाइट है वो संघ में और उनके बीच में लगातार रही है पिछले पचास साल में। इसलिए वहाँ पर वो गुस्सा लगातार बढ़ता जा रहा है और उस गुस्से को संगठन के साथ जोड़कर भारतीय जनता पार्टी एक नए नतीजे पर या नए रास्ते तक पहुंच सकती है। सीट कितनी आएगी मैं नहीं कह सकता कि किस तरह की सीट वहां पर आ रही है, लेकिन काम वहां पर बढ़ा है और प्रधानमंत्री ने भी उस पर फोकस किया। ईसाई समुदाय के भी बहुत सारे लीडर्स को अब पार्टी ने अपने साथ रखा है। वो कितना वो औपचारिक है या कितना उसमें उसमें समावेशी हो पाते ये नहीं मुझे पता, लेकिन उस जो गुस्सा पिछले 10-20 साल से 25 साल से बढ़ रहा है ना, वो रिजल्ट में निकलने की संभावना भारतीय जनता पार्टी देख रही है, ऐसा मुझे लगता है। और प्रधानमंत्री ने तमिलनाडु के बाद केरल पर भी बहुत ज़्यादा फोकस किया। वहाँ पर पार्टी का लीडर तो कोई नहीं है, लेकिन प्रधानमंत्री ने जो एक्सरसाइज की है वो कितने नतीजे में बदलती है ये आपको बताएगा कि कितनी सीटें मिल रही हैं।
और हर्षवर्धन जी, एक एक सरप्राइज Bjp ने इस बार दिया भी है, एक मुस्लिम कैंडिडेट को उन्होंने उतार दिया है। ये Bjp पर हमेशा आरोप लगा है कि मुस्लिम कैंडिडेट को कभी वो सीट पे कहीं नहीं से नहीं उतारती है, लेकिन केरला में वो हमें देखने को मिला है, वो ट्रेंड चेंज हो रहा है।
देखिए, केरल में भारतीय जनता पार्टी ने बड़ा प्रयोग किया था विधानसभा के समय। जितने योग्य और अच्छे उम्मीदवार केरल में भाजपा ने दिए थे उतने कहीं नहीं दिए थे। वाइस चांसलर, साइंटिस्ट, बहुत शानदार शानदार लोग, ई श्रीधरन को तो चेहरा ही बना दिया था। लेकिन मुश्किल ये है कि वहां आधार कितना है, वहां आधार नहीं था। इसके बावजूद मुझे लगता है कि तीन चार सीटें हैं, पलक्कड़ है, त्रिशूर है, पत्तनमतिट्टा है, तिरुवनंतपुरम है, जहां भारतीय जनता पार्टी उम्मीद से है। अब वो जीतेगी या नहीं जीतेगी ये अलग बात होगी। दूसरा ये कि क्या एके एंटनी जैसे लोग जो चुनाव भी लड़ रहे हैं, एके एंटनी के बेटे जो अनिल एंटनी हैं, अब वो क्या कुछ वोट कांग्रेस का लेकर आ पाएंगे, ये बड़ी चीज होगी। अगर वो कुछ वोट लेकर आ पाएंगे तो जहां भारतीय जनता पार्टी को दो लाख, पौने दो लाख, तीन लाख, साढ़े तीन लाख वोट मिले हैं, वहां वो जीत की तरफ बढ़ती हुई दिखेगी।
जी
केरल में सीट जीतना ये हमेशा, अभी भी कोई भी बात करेगा तो भावेश जी से कहेगा कि भाई अभी दीवा स्वप्न दिखा रहे हो, मुश्किल तो है।
लेकिन मल्ला मल्लापुरम सीट जो है, मल्लापुरम सीट जो है जिस पर मुस्लिम कैंडिडेट खड़ा किया, वो आईयूएमएल की मजबूत सीट है।
अच्छा चलिए, तो मैं आपको आपके सामने कुछ सीटें रखता हूं। मैं जी अच्छा, उससे पहले आपको हम इसके केरल की सीटें दिखाएं।
डॉक्टर अब्दुल सलाम
उससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो इस वक्त चेन्नई में है, वहां उन्होंने जो सभा की है, वहां उनका एक स्टेटमेंट आपको दिखाना चाहते हैं। मोदी ने अपने भाषण की शुरुआत ही ये कहते हुए की है कि जब भी वो तमिलनाडु आते हैं कुछ लोगों के पेट में दर्द हो जाता है।
साथियों, तमिलनाडु के प्रति मेरा लगाव बहुत पहले से है। मुझसे आपका प्रेम भी बहुत पुराना है, लेकिन इधर कुछ वर्षों से मैं जब भी तमिलनाडु आता हूं, कुछ लोगों के पेट में दर्द होने लगता है।
इन्हें इस बात से तकलीफ होती है कि Bjp का जनाधार यहां लगातार बढ़ रहा है।
ये बात तो सही है कि भारतीय जनता पार्टी ने और नरेंद्र मोदी ने खासकर तमिलनाडु को लेकर के जितना अनवरत प्रयास किया है, उसके बाद अगर कोई सर्वे दिखा रहा है कि पांच सीटें Bjp की तमिलनाडु में आएंगी तो बड़ा उनके लिए बड़ा ये सुख देने वाला होगा। हम लोग केरल की सीटों की बात कर रहे थे, उतना ही आश्चर्यजनक है केरल में Bjp की सीटें निकलना कुछ लोगों के लिए, लेकिन तीन सीटें भावेश का सर्वे जो है वो दिखा रहा है कि केरल में जीत सकती है। मैं आपसे पूछा तो जैसे तिरुवनंतपुरम की सीट है, तिरुवनंतपुरम यानी कि शशि थरूर की सीट जो यहां से तीन बार से लगातार जीत रहे हैं, और शशि थरूर एक अपने आप में एक प्रोमिनेंट चेहरा भी है और एक लोकप्रिय चेहरा भी है। इस बार उनका मुकाबला राजीव चंद्रशेखर से है। आपको क्या लगता है सीट किसके पास जा रही होगी हर्षवर्धन जी?
नहीं, मुझे लगता है कि ये इस सीट पर जिसको हम कहते हैं ना कि दो तीन चीजें हुई। एक तो ये कि अगर आपको ध्यान में हो, जब इजराइल फलस्तीन, दरअसल इजराइल हमास, वो युद्ध हुआ था, संघर्ष हुआ था, हमला हुआ था, तो उस वक्त शशि थरूर साहब एक कार्यक्रम में गए और उस कार्यक्रम में लोग उनसे नाराज हो गए। अब वहां पर जिस तरह का सेंटिमेंट है, क्या राजीव चंद्रशेखर उसको ठीक से अच्छे से संभाल के रख पाएंगे? लड़ाई वहां कड़ी हो सकती है, जीत के कितना नजदीक है ये कह पाना थोड़ा अभी भी मुश्किल है।
देखिए मैं आपको बताता हूं, ये सर्वे भावेश का बता रहा है कि ये सीट इस बार Bjp जीतेगी।
Bjp जीतेगी
तिरुवनंतपुरम की सीट पर Bjp जीत सकती है और राजीव चंद्रशेखर और जो मुकाबला उनका होने जा रहा है शशि थरूर के साथ, शशि थरूर को राजीव चंद्रशेखर हरा सकते हैं केरल की तिरुवनंतपुरम सीट पर।
शशि थरूर का।
यह पहला सीट का रुझान था। वायनाड की सीट है जहां से राहुल गांधी पिछली बार चुनाव लड़े 2019 में, और इस बार उनके अपने साथी नहीं चाहते थे लेफ्ट के कि राहुल गांधी यहां से चुनाव लड़े। उनको लगता था जहां भारतीय जनता पार्टी मजबूत है आप वहां जाकर के लड़िए, आप यहां एक सीट यहां पर क्यों अपने रिजर्व करने के लिए आए। लेकिन वहां पर कोई दिक्कत नहीं है उनके लिए। हालांकि लेफ्ट ने उम्मीदवार दे दिया उनके सामने डी राजा की पत्नी एनी राजा को, लेकिन राहुल गांधी कंफर्टेबली अपनी सीट जीतेंगे, इसमें कोई शक जो है वो दिखाई दे नहीं रहा है।
अब मलप्पुरम की बात कर लेते हैं। इंडिया अलायंस की पार्टी आईयूएमएल का ये गढ़ है। 2008 में परिसीमन के बाद ये संसदीय सीट बनी और तब से वहां से आईयूएमएल ही जीत रही है, जहां से अब्दुल समद समदासी सांसद हैं और Bjp ने इस सीट पर अपना इकलौता उम्मीदवार जो मुसलमान है उसको उतारा है। अब्दुल सलाम को वहां से Bjp ने कैंडिडेट के तौर पर उतारा है। तो जाहिर तौर पर ये Bjp ने इस बार एक सरप्राइजिंग फैक्टर के तौर पर अब्दुल सलाम को उतारा, लेकिन जो opinion poll बता रहा है कि इंडिया अलायंस वहां से जीत रही है, यानी कि आईयूएमएल की जीत वहां से होती दिखाई दे रही है। त्रिशूर की बात करते हैं। त्रिशूर में कांग्रेस के टीएन प्रतापन सांसद है। Bjp ने सुरेश गोपी को वहां से उम्मीदवार बनाया और 2019 में यहां कांग्रेस, लेफ्ट और Bjp के बीच में जबरदस्त त्रिकोणीय मुकाबला था और opinion poll के मुताबिक ये सीट लेफ्ट के खाते में यानी कि सीपीआई के खाते में दिखाई दे रही है। अब अटिंगल सीट की भी बात कर लेते हैं। कांग्रेस के अदूर प्रकाश वहां से मौजूदा सांसद हैं। Bjp ने यहां से केंद्रीय विदेश राज्य मंत्री वी मुरलीधरन को उम्मीदवार बनाया है। तो Bjp का ये ट्रेंड कि कई मंत्रियों को, कई बड़े चेहरों को उन्होंने उम्मीदवार के तौर पर उतारा है, जिसमें से वी मुरलीधरन का नाम है। 2019 में यहाँ पर त्रिकोणीय मुकाबला था और Bjp के वोट शेयर में सबसे ज्यादा उछाल यहीं से हुआ था। जो 13 प्रतिशत वोट शेयर Bjp को 2019 में मिला, उसमें काफी ज्यादा कॉन्ट्रीब्यूशन अटिंगल सीट का था और केरल के त्रावणकोर रीजन में Bjp सबसे ज्यादा मजबूत दिख रही है। और जो ओपिनियन पोल बता रहा है कि यहां से केंद्रीय मंत्री वी मुरलीधरन अपनी सीट को निकाल सकते हैं, यानी कि ये सीट भी Bjp के खाते में जा सकती है। समीर जी, ये खा ये तीनों सीटें या पांचों सीटें जिस पर हमने बात की, कौन सी सरप्राइजिंग फैक्टर आपको लग रहा है इसमें, और क्या लग रहा है कि इसके अलावा भी कौन सी ऐसी सीट है जो Bjp के खाते में जा सकती है?
शशि थरूर हार सकते हैं।
बिल्कुल, मुझे तिरुवनंतपुरम सीट का जरूर लग रहा है कि शशि थरूर बहुत लोकप्रिय वहाँ पर पर्सनालिटी है और अच्छे मार्जिन से चुनाव जीत रहे हैं वहाँ पर वो। अगर वो हार रहे राजीव चंद्र, हालांकि राजीव चंद्रशेखर लगातार उस सीट पर सक्रिय रहे, लगातार जाते रहे, वो लगता है मुझे पहले से तय हो गया होगा राजीव चंद्रशेखर को उस सीट से लड़ाया जाएगा, शायद उन्हें मैसेज भी दिया होगा। इससे वो लगातार हर महीने उन्होंने तिरुवनंतपुरम सीट का दौरा किया है केरल के अंदर। तो मुझे लग रहा है कि ये सीट मुझे एक सरप्राइजिंग लग रही है। इसके अलावा मुझे त्रिशूर सीट का लग रहा है कि जैसे सुरेश गोपी पिछली बार ने बहुत अच्छी फाइट दी थी, प्रधानमंत्री मोदी अभी उनकी बेटी की शादी में भी गए थे अटेंड करने के लिए। प्रधानमंत्री मोदी ने जब रोड शो किया था तो सुरेश गोपी जीप पे प्रधानमंत्री मोदी के साथ थे। तो सुरेश गोपी की एक सीट मुझे त्रिशूर लग रही थी, वो शायद वो भारतीय जनता पार्टी वहां से जीत सकती है, लेकिन वो हारते हुए दिख रही है। इसके अलावा भारतीय जनता पार्टी जरूर जीत रही है तीन सीटों में, लेकिन कांग्रेस के लिए मुझे लगता है बड़ा सेटबैक है, क्योंकि पिछले बार कांग्रेस पंद्रह सीटें जीती थी केरल से, इस बार यूडीएफ को ग्यारह सीटें मिल रही है। इसका मतलब दो सीटें कम कर दिया जाए तो कांग्रेस को नौ सीटें वहां अगर मिल रही है तो यह तय है कि कांग्रेस को सात सीटों का नुकसान हो रहा है।
तो तीन Bjp को भी आ गई।
तो जो बावन सीटें कांग्रेस ने दो हज़ार उन्नीस में जीती थी, उसमें से पंद्रह सीटें तो केरल से ही आई थी। तो ऐसे स्थिति में अगर यूडीएफ को अगर पंद्रह सीटें मिल रही है, मतलब कांग्रेस को सात से आठ सीटों का नुकसान केरल से हो रहा है, और बाकी उत्तर भारत में तो कांग्रेस के पास कहीं स्पेस ही नहीं कि वो सीटें बढ़ा सकता है। तो मुझे लग रहा है कांग्रेस के लिए इस बार दो हज़ार उन्नीस की जो टैली है वहां पर पहुंचना भी बहुत मुश्किल होगा, और अगर यूडीएफ ग्यारह सीटें लेता है तो।
ये आपने वही बात करी, जब जब लोग बात करते हैं कि क्या नरेंद्र मोदी को 370 सीटें आएंगी तो पलट के पूछते हैं कि क्या कांग्रेस पार्टी 50 के ऊपर जाएगी,
नहीं नहीं, लेकिन
बिल्कुल वो स्थिति दिख रही है, वो
तो आपने वही सवाल छोड़ दिया इसमें। ठीक है, नहीं बात सही है, कांग्रेस यहां से नीचे जा रही है जी।
लेकिन उसमें केरल जो है, केरल का जो लॉस है कांग्रेस को कर्नाटक और तेलंगाना से काफ़ी कुछ उसमें वो जोड़ सकते हैं।
ठीक है, देखिए
केरल का कर्नाटक और
देखिए बहुत
तेलंगाना में बढ़ रही है कांग्रेस।
तेलंगाना में कांग्रेस, हाँ वही तो कह रहा हूँ, कर्नाटक और तेलंगाना दोनों जगह।
देखिए ये मुझे पता है बहुत लोगों के लिए सरप्राइज हो सकता है कि Bjp तीन सीटें केरल से कैसे ला सकते हैं, लेकिन आप हिस्टोरिकल डेटा भी देखिए, Bjp 2019 में आठ सीटें ऐसी थी जिसमें 15 से लेकर 40 परसेंट, अड़तीस परसेंट के आसपास उसका वोट बैंक वोट बैंक रहा और वोट लेके आई है, जिसमें चार ऐसी सीटें थी जिसमें बहुत क्लोज फाइट हुआ था, जिसमें एक त्रिशूर की सीट थी, एक तिरुवनंतपुरम की। जब हम लोग बार बार बात करते हैं, हम बोल रहे 2014 में शशि थरूर हारते हारते बचे थे, बहुत एक एक दो परसेंट सही था।
हाँ बिल्कुल चालीस हजार से जीते थे।
2019 में उन्होंने जीत कैसे किया सबको पता है, वहां पे सीपीआई के सीपीएम के साथ उनका अंडरस्टैंडिंग था। हो सकता है इस बार फिर अंडरस्टैंडिंग, हाँ देखिए मेरा काम होता है लोगों ने जाए उसको रिपोर्ट करना, अब अंडरस्टैंडिंग कुछ हो उसके बाद जीत जाए तो वो अलग बात है,
अरे आप बिल्कुल डिफेंसिव मंत्री
डिफेंसिव होने की बात नहीं है।
लेकिन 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 देखिए पिछले कुछ दिनों में अब लगभग एक दो साल में आप देखिए जो प्राइम मिनिस्टर का जो क्रिश्चियन कम्युनिटी की तरफ जो आउटरीच रहा है उसमें आप देखेंगे जो माइनॉरिटी क्रिश्चियन है उसको Bjp खासकर टारगेट करे, जिसका Bjp को फायदा हो रहा है।
जी
दूसरा आप
चले
बिल्कुल।
ठीक से देखिए, एक कासा करके ऑर्गेनाइजेशन है जो केरला में बहुत एक्टिव है, उसका आप एक तरह का घोषणा देखिए तो उसका जो घोषणा है वो आरएसएस से बहुत मिलता जुलता है। जैसे आरएसएस लव जिहाद की बात करते हैं, वहां पे वो संगठन भी लव जिहाद को लेकर बहुत ज्यादा एक्टिव है और जिसका एक यूथ में, यूथ जो क्रिश्चियन यूथ है, जो माइनॉरिटी क्रिश्चियन माइनॉरिटी की जो मैं बात करूं उसमें एक बहुत अच्छा खासा इफेक्ट दे, देखा जाए, जिसका लगभग छह से सात सीटों में, मुझे नहीं पता प्रधानमंत्री ने डबल डिजिट कैसे कहा, लेकिन छह से सात सीटों में जरूर असर देखा जा रहा है।
जी भावेश
Bjp लगभग फाइट में है वहां पे।
देखिए, लेकिन अभी जो तस्वीर दिखाई दे रही है Bjp के लिए तो कई काफी अरसे से सपने जैसा होगी कि दक्षिण के चार राज्य हमने दिखाए हैं और चारों राज्यों में भारतीय जनता पार्टी ठीक ठाक सीटें जीतती हुई दिखाई दे रही है।
अब जरा आंध्र प्रदेश की बात कर लेते हैं।
अब एक
25 सीटें यहाँ पर है, लेकिन Bjp का खाता पिछली बार यहाँ पर नहीं खुला था, शून्य सीट पर थी, लेकिन इस बार Bjp अभी भी शून्य सीट पर है। ये वही है जहां पर खाता इस बार भी Bjp का खुलता नहीं दिखाई दे रहा है। वाईएसआरसीपी 15 सीटें, टीडीपी 10 और कांग्रेस भी जीरो पर ही है। तो ये वो आंध्र प्रदेश राज्य है जो Bjp के लिए एक चुनौती है और ये चुनौती अभी भी बना हुआ है क्योंकि यहाँ पर भी अभी Bjp को एक भी सीट नहीं मिली है इस बार opinion poll में।
मैं तो बिना देखे ही प्रश्न की जरूरत।
ये opinion poll कितना सही साबित होता है और क्या क्या चैलेंजेस विजय जी Bjp के सामने है आंध्र प्रदेश में?
आंध्र प्रदेश भी वही है, जगन रेड्डी जो है वो एक स्ट्रांग लीडर के तौर पर आंध्र प्रदेश में आए हैं और वो आंध्र प्रदेश के इमोशंस को और ख़ासतौर से कांग्रेस से निकलने के बाद भी जिस तरह से उन्होंने पूरी लड़ाई लड़ी है तो उनका जो जलवा है कहना चाहिए वो बरकरार है। और भारतीय जनता पार्टी को तो मुझे नहीं पता कि वो क्या समझ रहे हैं, क्या कर रहे हैं, क्या वो आंध्र प्रदेश में नेतृत्व संगठन को लेकर कुछ रणनीति बना रहे हैं। वो यदि टीडीपी के भरोसे बैठे हैं या पवन कल्याण के भरोसे बैठे हैं तो मुझे नहीं पता, अपने भरोसे तो वो कुछ नहीं कर सकते भारतीय जनता पार्टी आंध्र प्रदेश में, इसलिए मुझे कोई आश्चर्य वहाँ नहीं हो रहा।
तो जो अच्छी खबर Bjp के पास तेलंगाना, कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल तक आ रही थी, वो आंध्र प्रदेश में आते आते कहीं बुरी खबर ही बन गई है, zero seat.
केरल में आपने जिक्र नहीं किया, लेकिन we Muraleedharan जो है ना वो मजबूत लीडर हैं, संगठन के बड़े लीडर रहे हैं और उनका चाणक्य के तौर पर भी, बैकरूम लीडर के तौर पर भी वी मुरलीधरन को माना जाता है, तो वो ऐसा नहीं है कि उनको आप इग्नोर कर सके।
लेकिन आंध्र प्रदेश का अगर रिजल्ट वाईएसआरसीपी को पंद्रह सीट दिखा रहा है तो इसका मतलब वाईएसआरसी को नुकसान हो रहा है। दो हज़ार उन्नीस में बाईस सीटें जीते, सात सीटों का नुकसान हो रहा है।
या वाईएसआर को नुकसान हो रहा है, कांग्रेस
बिल्कुल देखिए ग्राउंड पे
बिल्कुल टीडीपी को जा रहा है।
टीडीपी बढ़ रही है वहां पे।
कांग्रेस को फायदा इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि आंध्र प्रदेश का जो गठन हुआ था, तेलंगाना से टूटा था, तो वहां पे लोगों को नाराजगी है कि आपने तो प्रदेश को तोड़ा और हैदराबाद जो चला गया तेलंगाना के पास, तो वो भी है कांग्रेस के साथ नाराजगी।
वो तो आंध्र प्रदेश को तोड़ा है
तो मुझे लग रहा है कांग्रेस का कोई बेनिफिट नहीं हो रहा। और वैसे भी अगर दो हज़ार उन्नीस का चुनाव देखेंगे तो नोटा से भी कम वोट कांग्रेस को मिले, तो वन पॉइंट समथिंग कुछ मिला था कांग्रेस को। तो मुझे Bjp को बहुत कम वोट मिला था नोटा से भी, तो Bjp से बहुत ज्यादा उम्मीद नहीं है।
तो उन्होंने उन्होंने तेलंगाना बनाया, तेलंगाना का फायदा हो गया ना।
कांग्रेस का जरूर ठीक ठाक वहां रहा था, लेकिन सीटों में कन्वर्ट नहीं हो रहा है।
देखिए आंध्र प्रदेश में भी देखिए, आंध्र प्रदेश में देखिए वाईएसआर और टीडीपी में बहुत ज़्यादा गैप नहीं है फिलहाल। फिलहाल बहुत ज़्यादा एंटी इनकम्बेंसी है वाईएसआर के साथ। बस उसके साथ प्लस पॉइंट ये है कि टीडीपी पिछले कुछ दिनों से आ, उसके साथ सेंटीमेंट जो है, जिस तरह वो अरेस्ट हुए, बहुत सारे मामले हुए, उसको सेंटीमेंट जरूर जुड़ा है, लेकिन संगठनात्मक दृष्टि से बहुत ज़्यादा कमजोर हो गया दृष्टि।
कमजोर हो गया,
अगर Bjp के साथ अलायंस होता है, मैं कह रहा हूँ 2014 के रिजल्ट को आप फिर से देखें, टीडीपी और वाईएसआर में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं था, लेकिन टीडीपी फिर भी सरकार बनाई थी और बड़े जीत लेके आ गए थे। क्यों? क्योंकि उसका सबसे बड़ा एडवांटेज था Bjp के साथ होना, और चूंकि ये नेशनल इलेक्शन के साथ होता है वहाँ पर असेंबली इलेक्शन, तो टीडीपी को फायदा मिला था। इस बार यदि अलायंस होता है तो हो सकता है टीडीपी आगे निकले। इसलिए मैं बहुत लोगों से कहता हूँ, इस बार फिर कहता हूँ, आंध्र प्रदेश के इस बार प्रिडिक्ट प्रिडिक्ट करना थोड़ा मुश्किल होने वाला है।
और अभी
फिलहाल अभी ग्राउंड यही है कि
अभी तो नहीं है ना।
अभी गठबंधन हो सकता है अभी भी।
वाईएसआर के साथ एडवांटेज जरूर है, लेकिन टीडीपी बहुत पीछे नहीं है वहां।
देखिए, अगर आप ओवरऑल देखें तो 130 सीटों में से 29 सीटें थी भारतीय जनता पार्टी के पास 2019 में।
हाँ, लेकिन टीडीपी साथ आ जाएगी Bjp के तो फर्क पड़ेगा। टीडीपी वही बात मैं कह रहा हूँ ना,
अगर आप केवल Bjp की सीटें ही काउंट करें तो ये
पच्चीस
पैंतीस पैंतीस सीटें।
35 सीटें, 35 पर Bjp
पच्चीस सीटें।
छह सीटें
पहुंच रही, 29 से बढ़ा करके
पिछली बार पिछली बार यह आंकड़ा
छह
35,
उनतीस तक था, तो Bjp को 400 तक पहुंचने के लिए कितना जीना, जी, कितना सीटें जीतनी होंगी दक्षिण के इन राज्यों में?
सीटें बढ़ी।
आखिरी आखिरी आप लोग कमेंट्स।
मुझसे पूछ रहे हैं?
हाँ हाँ, आप सबसे।
नहीं तो इसमें तो कोई योगदान हुआ नहीं ना उनका, साउथ से तो कोई कंट्रीब्यूशन उनका बढ़ा नहीं।
हाँ, तो क्या 400 पैंतीस सीटों से 400 तक पहुंच पाएगी Bjp?
नहीं, छह सीटें आपने बढ़ाई हैं, हालांकि तो पांच ही सीटें बढ़ी है कायदे से, तीस सीटें थी एनडीए के पास वहां पर, एक इंडिपेंडेंट के साथ छब्बीस सीटें कर्नाटक में और चार सीटें यहाँ पर, तो तीस सीटें थी, पैंतीस हो रही है, मुझे लगता है पैंतीस सीटें हो सकती है यहाँ पर, लेकिन उसको चार सौ में कितना कंट्रीब्यूशन होगा आप भी सोच लीजिए, पांच सीटें बढ़ती हैं तो कितना कंट्रीब्यूशन होता है सौ सीटों में।
तो यानी Bjp को और जगहों पर मेहनत करनी होगी। समीर जी,
जगह नहीं बची है।
जगह नहीं बचे कहाँ मेहनत करना है, और जो मेहनत वाली
कहाँ पे
तो कैसे होगा 400?
जगह है उसमें वेस्ट बंगाल है, महाराष्ट्र है, बिहार है और झारखंड है।
पर है किसको मैनिपुलेट करते हैं।
झारखंड भी नहीं है, लेकिन महाराष्ट्र, बंगाल और बिहार खासतौर से तीन जो राज्य हैं वहाँ तीनों ही जगह भारतीय जनता पार्टी को नंबर बढ़ाना मुझे मुश्किल लगता है।
इस सवाल का जवाब आपको कल मिल जाएगा।
जी।
भारतीय जनता पार्टी को 370 या एनडीए को 400 सीटें आ रही हैं या नहीं है, या ये मुमकिन नहीं है, क्योंकि कल आपके सामने हम ओवरऑल opinion poll जो है वो रखने जा रहे हैं। आपके सामने पूरे देश में किया गया हमारा और भावेश का वो सर्वे आपके सामने होगा। किस राज्य में Bjp कहां है, कांग्रेस पार्टी कहां है, जानना चाहते हैं कांग्रेस 50 के ऊपर जाएगी या नहीं, Bjp पिछली बार दो तीन सौ तीन के कितना ऊपर जा सकती है, इन सारे सवालों के जवाब आपको मिलेंगे कल जब आप देखेंगे पूरे देश का सर्वे। आज बहुत धन्यवाद आप लोगों का जुड़ने के लिए हमारे साथ, बहुत शुक्रिया आपका।